अब रोल पुष्पा का पुष्पा 2 के मेकर्ज ने बड़ी क्लाश मोल ली है क्योंकि इसी दिन अजे देवगन रोहिद शटी की सिंगम 3 रिलीस होने वाली है पुष्पा 2 के मेकर्ज ने रिलीस देट अनाउंस करने के लिए फिल्म का एक पोस्टर रिलीस किया इसमें अलू अर्जुन ने परपल कलर की कमीज पहनी हुई है उनका चेहरा नजर नहीं आ रहा है सिर्फ उनका हाथ दिख रहा है जिसमें उनोंने तीन सोने की अंगोठिया पहनी हुई है और कानी उंगली पर नेल पेंट लगा हुई है और खून के कुछ छीटे नजर आ रहे है दूसरे हाथ से संभवता वो सिगरेट पी रहे है उसी के धुए से उनका चेहरा चुपा हुआ है पोस्टर पर सबसे उपर बोल्ड लेटर्स में फिल्म की रिलीस डेट लिकी हुई है पुषपा 2 के इस पोस्टर को देखर लग रहा है कि मेकर्स ने पुषपराज के किरदार के साथ कुछ अलग करने की कोशिश की है शायद उस कैरेक्टर को थोड़ा फिमिनिंग टच दिया गया है या कुछ और एंगल भी हो सकता है पहले तैयारी थी कि पुषपा 2 को 2022 में रिलीस किया जाएगा क्योंकि फिल्म के कुछ हिस्सों की शूटिंग पहले ही हो चुकी थी तब ही KGF 2 रिलीस हुई उसके बाद मेकर्स ने पुषपा 2 को दोबारा से शूट किया इसलिए उनोंने फिल्म के सभी सीक्वेंस को फ्रेश तरीके से फिल्म आया पताया जा रहा है कि पुषपा 2 के आदिकतर हिस्सों की शूटिंग हो चुकी है मगर काम अभी पूरा नहीं हुआ है मेकर्स किसी किस्म की जल्दबाजी नहीं करना चाते इसलिए उनोंने फिल्म को पूरा करने के लिए बकाइदा एक साल का समय लिया है वो अपनी पिक्चर 15 अगस्त 2024 को रिलीस करेंगे 15 अगस्त को गुरुबार पढ़ रहा है ऐसे में फिल्म को चार दिन का लंबा एक्स्टेंडड वीकेंड मिल जाएगा दिक्कत यह है कि इसी तारीक के लिए रोहिद छटी की सिंगम 3 भी स्केडियूल्ड है रोहिद बता चुके है कि ये उनके करियर की सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है इस बड़े बजट और भयंकर स्केल पर बनाया जा रहा है प्लस उन्होंने अपनी पिक्चर में तकरीबन आधी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को कास्ट कर लिया है सिंगम थ्री में अरजे देवगन के सातक्षे कुमार, रन्वीर सिंग, दिपिगा पादुकोन, करीना कपूर और टाइगर श्रॉफ जैसे अक्टर्स नजर आने वाले हैं ये तो प्राइमरीरी कास्ट हो गई, बाकी रोयचेटी कॉमेडी गैंग भी इस फिल्म का हिस्सा होगी वहीं पुष्पा 2 में अल्लू अर्जुन के साथ रश्मी का मंदाना पहाद फासिल तो होंगे ही उनके साथ साई पल्लवी, जगपती बाबू और प्रकाश राज भी जुडेंगे पुष्पा दराइस के लिए अल्लू अर्जुन को बेस्ट अक्टर का नैशनल अवार्ड मिला है वो ये अवार्ड पाने वाले पहने तेलिगू अक्टर है खैर पुष्पा 2 को रंगस थलम फेम सुकुमार डायरेक्ट कर रहे है आप कौन सी मूवी देखने जाएंगे पुष्पा 2 या सिंग्नम 3 हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और देखते रहे हमारा चैनल पॉलिग्राद स्टूडियोज अबराने की कोई ज़रूरत ने है मेरे बेठे की एंट्री मतलब एंड बादमाश्व को डिसेंट्री पुष्पोस हमज्टाचिया मेरे बात करने का वक्त नहीं है अब मैं जो भी बात करूँगा वो सिर्फ सिर्फ कुछे मारने के बात करूँगा पुष्पा नाम सुनके फ्लावर समझे क्या फ्लावर में ही फायर है मैं पुष्पा दा रूल से अल्लू अरजुन का अलग और डबल रुमांचित करने वाला कियोदार देखने को मेलेगा पुष्पा धरूल में दर्शकों को काफी कुछ नया देखने को मिलेगा पहले पार्ट में पुष्पा ने शिखावत को धमकी दी थी कि शरीर पर वर्दी तो होगी लेकिन उसकी कोई नहीं सुनेगा ना उसकी इज़त करेगा वहीं दूसरे पार्ट में कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा जिसमें देखने को मिलेगा कि गाउं वालों का भला करने वाला पुष्पा को पुलिस के जरीए जेल में डालने जाने और फिर उस पर गोलियां बरसाए जाने पर खूब बवाल मचेगा पूरा गाउं पुलिस प्रशासन के खिलाफ खड़ा हो जाएगा पुष्पा के लिए मौर्चा खोला जाएगा और चारों तरफ दंगे होंगे पुष्पा दरूल में भी अलू अर्जुन की रश्मी का मंदाना संग जोड़ी जमेगी दूसरे पार्ट में श्री वली एक बच्चे की माँ बनेंगी इतना ही नहीं पुष्पा अपने दम पर एक बड़ा एंपायर खड़ा कर लेगा जिसके बाद चारों और उसके नाम की तूती बोलेगी वहीं जॉली रेड़ी जो पहले पार्ट में लगबग मौत के मूँवें पहुच गया था पूरी फूर्ती के साथ वापसी करेगा इस मूवी में शीनू की पतनी दक्षाइनी ओर्फ अंसुयाब भारदवाज भी अपना दमखम दिखाएंगी एक्षन ड्रामा फिल्म पुष्पद अराई साल 2021 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतिये फिल्मों में से एक बन कर उबरी इस फिल्म ने भारतिये बॉक्स आफिस पर तीन सो करोड रुपे से ज़्यादा की कमाई की याद हो कि इस फिल्म में श्रीवली, सामी, सामी और उँ अंतवा जैसे ट्रैक बड़े पैमाने पर चाट बस्टर्स के रूप में उभरे वहीं इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब इन सूपर हिट गानों की सीक्वल की भी बात आती है तो फैंस इससे काफी उम्मीद रखते हैं DSP पुश्बा दरूल के लिए ट्रैक तयार करने के लिए लोटे हैं इसी को लेकर संगीत कार ने अपने लेटेस्ट इंटर्वियू में खुलासा किया कि उन्होंने फिल्म के कुछ गाने पहले ही तैयार कर लिये हैं वहीं इसके लिए खुद के उत्सा को शब्दों में साजा करते हुए ने कहा हर कोई पुषपा 2 फिल्म और उसके संगीत का इंतजार कर रहा है मैं वास्तव में उस प्यार के लिए शुक्र गुजार हूँ जो सभी ने हम पर बरसाया है जिस तरह से निर्देशक सूकुमार सर ने कहानी लिखी है वो अधभुध है हम हमेशा की तरह इस फिल्म के लिए बहुत मेहनत और लगन से काम करें हैं डीएसपी ने पुषपा के समान था रूत प्रभू के विवादित लेकिन चर्चित गाने उँँ अंटवा के दूसरे पार्ट में रिप्राइज को लेकर कहा हम पुषपा 2 में उँटवा के किसी भी रिप्राइज को नहीं देख रहे हैं लेगन अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी पहुत सर्प्राइज पर काम चल रहा है मुझे उमीद है कि हर कोई फिल्म और उसके एंबलम को पुषपा क्या 500 करोणी फिल्म बन पाएगी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलेगराद के फिल्मी कलियारिन पुषपा दा राइज ने हिंदी बाजार में करीब 100 करोण का बिजनिस कर लिया है पुषपा फिलहाल OTT पर रिलीज हुच की जिन्होंने इस फिल्म का राइट खरीदे और फिर हिंदी में रिलीज किया साउथ की इस फिल्म को हिंदी बेट में काफी पसंद किया गया और पुरा देश पुषपा टू के आने का इंतजार कर रहा है हाली में मनीश राह ने एक इंटर्व्यू में पुषपा टू की रिलीज डेट से लेकर सूटिंग सेडियूल को लेकर जवाब दिये गे इंटर्व्यू में मनीश राह ने कहा कि पुषपा दा राइज सत्रा दिसंबर दो हजार एकिस को सिनिमा घरों में रिलीज हुई पहले दिन अलो अर्जुन की इस फिल्म ने सिर्फ 3.33 करोन के साथ बॉक्स ओफिस पर खाता खोला था लेकिन क्रिस्मस के बाद इस फिल्म ने हिंदी बॉक्स ओफिस पर तेज रफतार पकड़ी और आज ये फिल्म 100 करोन का आगराच छूने में कामयाब हुई मनिख साने पुस्बा 2 की रिलिज़ को लेकर पूरा हिसाब किताब समझाया कि आखिर इस फिल्म को रिलिज होने में कब और कितना समय लएगा उन्हें साब कर दिया कि पुस्बा 2 इस साल रिलिज़ नहीं हो पाएगगी इस लंबी फिल्म की सूटिंग में समय लेगा उन्होंने बताया कि पुसपा 2 की सूटिंग करीब 250 दिन तक चलेगी पुसपा के पहले भाग की सूटिंग 210 दिन तक चलीग साल 2030 तक पुसपा 2 रिलीज हो क्या प्रभास की बाहुवली दा कंक्लूजन का रिकार्ड पुसपा 2 तोड़ पाएगी इस पर मरिश्सा ने कहा कि बाहुवली के पहले पार्ट ने 120 करोण की कमाई और पुसपा ने 3500 करोण रुपे कमाए दोनों के बीच का जो अंतर है वो खत्म हो चुका है और पुसपा और पुसपा बाहुवली से आगे जा चुकी अब ये देखना है कि आप पुसपा 2 बाहुवली 2 का रिकार्ड तोड़ देगी लोगों का तो ये मानना है कि जो पुसपा 2 रिलीज होगी तो वो फ्लोर पर 500 करोन नहीं भलकी 1000 करोन तक का बिजनिस कर सकते हैं तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए किया पुश्पा 2 1000 करोनी फिल्म बनेगी फिर कब रिलीज होने जा रही है अलू अर्जुन की पुश्पा आखिर रिलीज से पहले किसने से देख लिया है क्या वाकई ये के जी अफ को टक कर देने को तयार है अब इसका जो काम है वो आगे भी बढ़ चुका है और एक साउथ की सूपर स्टार है जिन्होंने इस फिल्म का आधावाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये के जी अफ को टक कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता दे ये आक्टर है बुची बाबु इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लाइन लाइन लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी गया था लिया से बात करते हुए बुची बाबु ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग को इदेखकर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुश्पा का पहला भाग 10 KGF के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का किरदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स पुश्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूरा कर लेंगे मेकर्स पुश्पा को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबू की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात के जिएप की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी साल रिलीस होना है फिल्म के पहले पार्ट ने पूरे देश में तहल का मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बूची बाबू की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने कायव ऐसा होता है कि क्योंकि के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत जादा प्यार दिया है अगर बाबू ने पुष्पा की सीथी तुला के जीएफ से की है तो दर्शकों की उमीदे जो है वो बढ़ना लाजमी है क्योंकि के जीएफ कभी अलगी स्वेग या उसका दूसरा पाट आने वाला है और लोग जो है वो बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं अगर मोस्ट होती है तो यह देखना दिल्चस्थ होगा कि क्या यह को टकर दे पाएगे साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ यश होंगे और यश ने तो और एक ट्रेलर रिलीस कर दिया के जो कि धासू है तो काटे की टकर होने वाली है दोस्तो आपको कितना वेट है पुश्पा का और क्या लगता अगर पुश्पा और की रश्मी का मंदाना से क्यों हुई ओडियंस खफा क्यों रश्मी का मंदाना की कही एक बात में उन्हें नेटिजन्स का निशाने पर खड़ा कर दिया गया है मैं प्रेंक आप सभी का पिरुने साउथ इंडस्ट्री की तरफ से हाई ओन एंटर्टेन्मेंट की सोगात मिलने वाली है। उपर से फिल्म के लीड रोल कोई और नहीं बलकि साथ सूपरस्टार अलू अरजुन है। इसके अलावा इंडिया की प्रेजेंट क्रश दे क्यूटी रश्मीका मंदाना भी इस फिल्म में उनके साथ नजर आने वाली है। जाहिर है एक्साइटमेंट का लेवल साथवे आसमान पर होने वाला है। लेकिन क्या आपको पता है कि मंदाना की इस दल्ती के बारे में जो शायद इस पूरी फिल्म के लिए खत्रा बन सकती है। तो क्या है वो। दरसल कुछ साल पहले जब रश्मीका के करियर उडान के लिए पंक फैला ही रहा था। तब एक इंटरव्यू में उनसे इंडस्ट्री के सबसे बड़े शो ओफ का नाम पूछा गया। काफी जिजगते हुए उन्होंने नाम लिया केजी एफेक्टर रॉकिंग स्टार येश का। फिर क्या था येश की फैंडम ने भारी मातरा में उन्हें कमेंट्स ट्रोल्स करना शुरू कर दिया। उनके इसके नाम से पूरे मीडिया को हिला कर रख दिया। आखिर वेहार कर खुद रश्मीका ने येश के फैंस को एड्रेस करते हुए लेक्टर लिखा जिसमें उन्होंने कहा कि वो किसी के डिस्रेस्पेक्ट नहीं करना चाहती थी। उन्होंने अपने फैन से ये सब तुरंत रोकने को कहा था उन्होंने कहा कि वो रश्मीका एक दूसरे को परस्नली नहीं जानते हैं और किसी को भी किसी के भी बारे में ओपिनियन्स रखने की पूरी अजादी है इसके उनके बिहेवियर में कोई फरक नहीं पड़ेगा इसलि कोड़ी खबरे यूँ ही सर्फीस पर आती रहती है ऐसे में कई अतीत में रश्मीका के मूंसे निकली एक बात उनके आज पर असर ना डाल दे वैसे भी आजकल पुराने ट्वीट्स और कमेंट्स का करियर पर असर पढ़ने का ट्रेंट चल रहा है खेर आप हमें सेक्शन मे असर ढाल सकता है यह फिर फिल्म बिन पर चुका है और एक साउथ की सूपरस्टार है जिन्होंने इस फिल्म का आधाबाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि यह केजी अफ को टक कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता दे यह आक्टर है बुची बाबू इन्ह लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग कोई देखकर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुष्पा का पहला भाग 10 kgf के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का करदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का दाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स पुष्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूरा कर लेंगे मेकर्स पुष्पा को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबू की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबस दस्प रहेगा कि बुची बाबू की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने कैव ऐसा होता है कि क्योंकि के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत जादा प्यार दिया है अगर बुची बाबू ने पुष्पा की सीधी तुल बोला जाए तो के जीएफ है तो ऐसे में अगर पुष्पा रिलीस होती है तो ये देखना दिल्चस्प होगा कि क्या ये के जीएफ को टकर दे पाएगी साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जुन होंगे दूसरे तरफ यश होंगे और यश ने तो पुष्पा के पिछे हो रही लाग मेहनत पर भारी तो हाई गाइस में हुष्ट्रिया रोरा आपकी आज की होस्ट आप सबी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलीकाट्स यूडियोज में तो चलिए बिना जादा वक्त गवाए शुरू करते हैं आज की वीडिय नहीं बल्कि होल इंडिया के फैंस कर रहे होते हैं और इन फिल्मों में पिछले कुछ समय से साउथ इंडास्ट्रिय ने लीडिंग पुजिशन हासिल कर रखी है इनहीं मोस्ट आंटिसिपेटड फिल्मों में से एक है साउथ सूपर स्टार अलु अर्जुन की अपकमिंग एक्शन त्रिलर फिल्म उश्पा जिसके बारे में हर नई खबर फैंस के लिए फदेंग की एकसाइटमेंट को चार गुना बढ़हा देती है लेकिन कहीं अलु अर्जुन पर लग रहे इन इल्जामों से पूरी मेहनत पर पानी ना फिर जाए तो आखिर क्या है पूरा माम से वैसे तो अलु अर्जुन के फैंस के लिए एक बेहत सुखद घोशना थी लेकिन शायद खुद अलु के लिए ये इतनी लखी नहीं रही दरसल साउथ के फेमस प्रेडियूसर बनी वास और अलु अर्जुन काफी अच्छे दोस्त हैं हाल ही में बनी वास का बस्टे मना ने अलु मुंबई गए थे जहां वास किसी काम में बुशी थे ये वाकई उनके लिए एक हाट वार्मिंग सप्राइज था जो कि कुछी समय में अलु के फैंस के लिए इतना बड़ा शौक बन गया एक्चली वास ने अलु की कुछ अपकमिंग फिल्मों की कि अक्टर के पास इतनी फिल्में होना तो खुशी की बात है लेकिन इस अनाउंस्मेंट ने अक्टर को मुसीबत में डाल दिया पहला कारण तो ये कि अक्टर्स अक्सर अपनी फिल्मों की अनाउंस्मेंट यू नहीं करते हैं अनलेस उन पर काम जल्दी शुरू होने वाल अब पूरा सिने वर्ल्ड और मीडिया इस अनाउंस्मेंट के पीछे के मकसद को जानना चाहता है कि क्या ये प्रेड्यूसर्स को आक्टर की अवेलेबिलिटी के बारे में बताने के लिए एक स्टन्ट था या फिर बाकी आक्टर्स को कॉम्पिटिशन देने के लिए जिनक या आप हमें चल्दी से कमेंट करके बताईए कि आपको क्या लगता है क्या ये अनाउंस्मेंट सिर्फ एक एक सब्सक्राइट और सपोर्टिंग फ्रेंड की मिस्टेक थी या एक प्रॉपर्ली स्ट्राटेजाइजड एजेंडा अपनी राएं हमें कमेंट करके जरूर बत पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा तो दोस्तों बाहुबली के ग्र्यांड और और उसके बाद के जीएफ की सुनामी के बाद अब ऑन स्क्रीन पुष्पा उतर रही है अपना कहर जमाने पुष्पा डार्टर सूकुमाद वारा नेदेशिक हुआ है लेकिन हाँ इसका हाइस प्रपोर्शन साउथ के दर्शकों को जाता है और शायद इसी प्रपोर्शन और इसी रेशियो को चेंज करने के लिए अब फाइनली अलू अर्जुन अपनी प्रभास के पराबर आनके लिए प्रभास के ऊपर चड़ना पड़ेगा अब मैं जानती हूँ आप काफी कन्फ्यूज हो गये होंगे लेकिन जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ेगी आपकी कन्फ्यूजन दूर होती जाएगी इसले वीडियो को पूरा जरूर देखें तो नमस्काल दोस्तों स्वागत है आपको अपने चानल बॉलिग्राट स्टूडियोज में मैं हूँ आपकी दोस मिनाक्षी और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अलू अर्जुन की अपकमें पानिंगे रिलीज वाली मूवी पुश्पा के बारे में तो दोस्तों जैसा की आप जानते ही हैं कि पुश्पा रेट सांडल बॉट की स्मगल की कहानी होने वाली है जिसमें अलू अर्जुन काफी खास करिदारों में नजर आने वाले हैं जहां एक तरफ वो एक लॉरी ड्राइवर बाइप्रोफेशन होंगे वहीं पर वो एक स्म क्रिटिशन और क्रिटिशिजम के साथ साथ उनको एक बहुत बरी टकल मिलने वाली है प्रभास की मूवी सलाज से तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं पुश्पा का सबसे बड़ा क्रिटिशन क्रिटिशिम या बॉक्स ओपिस पर आई और कोई मूवी नहीं मिलकी प्रभ साथ भी सामने आती है कि दोनों की मूवी साथ इंदास्ट्री से बिलॉग करती है लेकि सिमिलारिटी इसकी खत्म नहीं होती दरसल दोनों मूवी की शूटिंग तिलांगना में हुई है और तिलांगना के एक ऐसे जगह पर जहां पर उसको कोल माइन कहा जाता है अब पहली अब अगर वहीं बात करें सिर्फ इन दोनों फिल्मों के बारे में तो अभी केजी अब भी ऐसी है जो कि गोल्ड पर अपना कबजा दावाने की कोशिश कर रही है तो दोस्तों अब ऐसा नजर आता है कि फाइनली फिल्म के मेकस मुझे दुनिया पर राज करना है वाली थि और अगर ऐसा है तो हमको लगता है कि उनको प्रभास से जादा हिट करना पड़ेगा अपनी मूवी को ताकि वह प्रभास वाले स्टानर्ड पर करेंड़ी आ सके अब सिर्फ इतना ही नहीं खास बात ये भी है कि ओडियन्स अब हीरो को सिर्फ हीरो के यारेक्टर में नहीं देखना चाहती उन लोग को पसंद आता है कि अगर नेगेटिव करेक्टर को एक्स्ट्रोर करने का मौका मिले और सबसे खास बात यही है कि तीनो मूवी में कहीं ना कहीं ये तीनो नेगेटिव क्याक्टर होने वाले हैं जिनके एक्स्ट्रोरेशन के उपर ये मूवी गू क्या है फिल्म की नई अपडेट पर फैन्स का रियाक्शन नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पंखुरी और स्वागत करती हूँ आप सब का बॉलिग डायर स्टूडियोज में पुष्पा अलू अर्जुन की अपकमिंग पैन इडिया फिल्म है जुसमें लॉरी ड्राइवर बने अलू अर्जुन फुरेट सैंडल्वूड की तसकरी करते हुए नजर आने वाले हैं सुकुमा डिरेक्टर इस फिल्म में हमें पहली बार अलू अर्जुन और रश्मी का मंदाना की जोडी को एक साथ देखने को मिलेगा अलू की दूसरी फिल्मों से बिल्कुल अलग जहां उनके डैशिंग हैंसम अवतार में पेश होने की वज़र से और उनके लुक्स के वज़र से थियेटर में टिकेट बिकती है और ये एक बहुत बड़ा कारण होता है टिकेट्स बिकने का इस बार उन्हें रग्य दवतार में दिखाये जाएगा जो उनके चोर किरदार को बिल्कुल जस्टिफाई करता है लेकिन शायद इतनी खबरों से उभरी एकसाइट्मेंट मेकर्स के लिए काफी नहीं थी कि अब उन्होंने एक और हाई लेवल एकसाइट्मेंट का तड़का फिल्म में डाल दिया है क्या और कौन? जानने के लिए इस वीडियो को इन तक देखते रहिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए हम बात कर रहे हैं फिल्म से रीसिंटली जुड़े आक्टर फहाद फाजिल की अगर आप अलू अरजुन या फिर रश्मी का मंदाना के डाय हाड फैन हैं तो आप उनकी पुश्पा से जुड़ी हर अपडेट तो फॉलो करते ही होंगे और आपको फिल्म में हुई इस नियू इंक्लूजिन का भी पता होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि फहाद फाजिल का इस फिल्म से जुड़ना इतना स्पेशल क्यों है वेल इसका जवाब तो फिल्म के ओफीशिल चैनल के रिलीज हुए वीडियो में ही मिल जाता है जिसमें फहाद को नैशनल अवाड बिनर और पार हाउस ओफ मॉलिवूड के नाम से इंट्रिड्यूस किया गया है जैसा कि वीडियो में बताया गया है कि फहाद फाजिल को इस फिल्म में अलू एजन के साथ एक फेस आफ के लिए लाए गया है लेकिन सुकुमार इसमें प्रशान्त निलवाली गर्ती नहीं करना चाहते जिनकी ब्लॉक बस्टर केजियूफ में गरुडा के वेरी इंटिमिडेटिंग अपियरिंग किरदार को सिर्फ रॉकी के एक वार में ही मर जाने के लिए रखा गया था इसलिए वो किसी ऐसे अक्टर की खोज में थे जिनके साथ ओडियंस को सिर्फ फेस ओफ ही नहीं बल्कि बिगिस्ट एवर फेस ओफ देख पाने का थ्रिल आए और ये कोशिश काफी काम्याब होती भी नज़रा रही है ऐसा हम नहीं कह रहे बल्कि ये इस न्यू से इंप्रेस्ट फैंस का मानना है उनका कहना है कि फाजल और अलू अर्जुन का कोलाबोरेशन गुभी सुकुमार के डिरेक्शन में इस से बहतर तो कोई कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता वहीं एक और फैन ने कहा कि फाज अपनी आखों से भी एक्टिंग कर सकते हैं अलू अर्जुन के फैंस वाकई लगी हैं कि उन्हें इन दो सितारों की टककर देखने को मिलने वाली है आप हमें कॉमेक्ट में बताएं कि आप इन दोनों की टककर को देखने के लिए कितने एक्साइटन हैं और अगर आपको ही है पुष्पा और केजियर के बीच जब कौन होगा इस रेस का अल्टिमेट मिनल पुष्पा अलू अर्जुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जिसका रिडिक्शन सुकुमार कर लगी इस फिल्म में नैशन क्रेश रश्मे का मंदाना को एक रीडिंग लेडी का कास्ट किया गया है इस फिल्म को लेकर ओडियंस में जितना क्रेश है उतना ही तनाव ही है तनाव इसका कि KGM सीरीज के बीच जंग के विजेता का फैसला करने का जी है दोनों फिल्मों के बीच कई कॉमन पॉइंस को और दर्शकों के सामने रखे जा चुके हैं लेकिन एक बार फिर क्यों इन दोनों के तक्रार को लोगों ने देखा जाने के लिए हमारी वीडियो को पूरा जरूर देखिए को और अगर आपको मारा वीडियो पसंदा है तिस लाइक शेयर करना भूख करना भूलेगा हमने अपने पिछले ही वीडियो में आपको पुश्वा से जुड़ी एक एहनम खबर दी थी कि इस फिल्म के लिए म्यूजिक कंपोस करने की जिद्दारी वेरी पॉप्लर एंड सक्सेस्टुल म्यूजिक कंपोसर डेवी शंकर प्रसाद के कंदों पर डाली जाती है जिरू मुसीबत यह है कि गाने से फिर एक बार केजिये फैन्स और पुश्वा फैन्स आमने सामने खरे नजर आ रहे हैं जैसा कि आप सब लोग जाते हैं कि केजिये के सक्सेस के पीछे म्यूजिक कंपोसर अभी पसरूर का स्पेशल पॉंट्रिशन था जिनकी कॉंपोसिशन ओड करने लोग इसे एक सब्सवार्स बश्रूर की तकरार की तौर बड तो पर देख रहे हैं और चानता चाहते हैं कि दोनों में पहत हैं आप सोच रहे होंगी कि गाने से सभी फिल्मों में होते हैं इसमें KGF एनेक्शन क्या है लेकिन आपको बता दे कि गाना DSP ने लिखा है वो अगर आपको याद हो तो KGF में भी सलाम रॉकी भाई नाम से एक गाना रखा गया था जिससे औरियंस ने बेहत पसंदी किया था और आज भी कई बार किसी ना किसी स्वाग वाले वीडियो से वह गाना सुनने को मिल ही जाता है इसी कारण से लोग जानने के लिए बेहत एक्स को इस बारे में क्या लगता है और दोनों फिल्मों से आप किसको वेब देना चाहेंगे बताएं हमें कमेंट्स ने अलु अर्जुन और रश्मिका मंदाना स्टारर हुश्पा ने अनौंस्मेंट के बाद से ही सब की नजरे अपनी और कर रखी है इसके बाद फिल्म के कि स्मगलिंग की कहानी दिखाई जाएगी फिल्म का क्रेज अलरडी अपने एक्स्ट्रीम लेवल पर है पर मेकर्स इसमें और तड़के लगाने की फिराक में हैं अब क्या नया किया जा रहा है इस फिल्म में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और आपको ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना फिल्कुल ना भूलें तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि किसी भी इंडियन फिल्म की सक्सेस में फिल्म के गानों का खास हाथ होता है और खास कर अगर आपकी फिल्म में डांसिंग सू भाने के लिए मेक अजने फेमस म्यूजिक कंपोजर देवी शंक प्रसाद के दर्वाजे खटखट आए हैं खबरे आ रही हैं कि देवी शंक प्रसाद ने हाल ही में फिल्म में अलु अर्जन के कैरेक्टर को समझते हुए एक गाना बनाया है जिससे सूकुमार और अलु अलु सूकुवालनी, मन मधुदू, वर्शम और आर्या जैसी सक्सेस्फुल कॉम्पोजिशन इंडास्ट्री को दे चुके हैं जिसमें से आर्या तो अलु अर्जन की ही फिल्म है इस तरह इन दोनों की कॉलाबॉरेशन तो ओल्रडी हिट रही है देवी सर को इंडास्ट्र की जरूरत थी जिसकी धुन किसी भी इंडास्ट्री के बैरियर्स को हटा कर पूरी इंडिया की ओडियंस पर एक चैसा ही इंपक्ट करें जहां शायद शब्दों की जरूरत ही ना पड़े और सिर्फ म्यूजिक ही प्योर इमोशन पयान कर डाले और देवी शंका प्रसाद ऐसी कबिल्यत रखने वाले कुछ गिने चुने कंपोसर्स में से एक है यूँ तो देवी शंका प्रसाद और सुकुमार को हमेशा ही एक किलर कॉंबिनेशन समझा जाता है लेकिन रीसेंट सोशन मीडिया ट्रेंड्स के कारण अलू के बटा बमा सौंग की मैसिफ पॉपुल तो खेर अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिलकुल ना भूलें और आप हमें जल्दी से कमेंट करके बताईए कि आप इस धमाकेदार गाने को सुनने के लिए कितने एक्साइटेड है और साथ ही साथ फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारे यूट्यूब चानल बॉलीक्राट स्यूडियोज को सब्सक्राइब भी जरूर करें आज की स्क्रिप्ट राइटर है उपासना पांडे बहुत बहुत शुन की फिल्म पुश्पा ने मानो हर और पहला का मचा दिया है खासकर फिल्म के टीजर और पोस्टर में दिखे अलूर जुन के इस नए अफतार के बाद अलु अर्जुन के इस नए रफ लुक ने मानो लड़कियों को घायल कर दिया और अगर वहीं बात करें लड़कों के बारे में तो उनके लिए तो standard ही race कर दिये हैं वैसे भी अलू का नाम भारत के सबसे handsome आधियों में लिया जाता है और उसकी उपर से उनका ये rough look तो ना जाने कितने लोगों का पत्ता कार देता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस look के पीछे चुपा असली talent कौन है नहीं कोई नहीं हम बता देंगे तो दोस्तो ये चीज तो आपने नोठी की होगी कि हम कई बार actors की तारीफ करते हैं वा यार रनवीर कपूर तो पूरे संजदत लग रहे हैं यार रनवीर संग ने कापल पाजी का क्या look लिया है हमको तो पहचान में नहीं आया कि पा में वो अमिता पच्चन ही थे लेकिन दोस्तो उसके पीछे हुई मेहनत को रगनाईस करना हम अक्सर भूल जाते हैं लेकिन टेंशन की बात नहीं है क्योंकि यह बॉलीगाट स्टूडियोस की नगरी है यहां किसी की भी मेहनत अनकही नहीं जाती और इसलिए आज हम इस रात से परदा उठाएंगी कि आखिर अलू अर्जुन के इस ट्रेंडिंग लुक के पीछे किसका हाथ है दरसल सोशल मीडिया पर तहल का मचा देने वाला ये लुक असल में मेकप आर्टिस्ट और लुक डिजाइनर प्रिती शील सिंग का देन है जी हां दोस्तों अगर आपने पद्मावत में खिलजी के लुक से फॉफ महसूस किया था या फिर हैदर में शाहित के लुक पर तालिया बजाई थी या फिर बाजी राव मस्तानी पादमावत जैसी फिल्मों के किरदारों सा लुक पाने के लिए मेकप टुटोरियल सर्च किये थे या फिर सौनोट आउट में रिशी और अमिताप सर का लुक देखकर आप भूली गए थे कि लोग असल में दिखते कैसे हैं या फिर गमगुबाई काठ्यवादी में आल्या की लुक को देखकर हैरान रह गए थे तो आपको बता दें कि आप अंजाने में पृती शील के ही टालेंट को सहार रहे थे जी हाँ दोस्तों ये सारे के सारे आइकॉनिक पिक्चिर्स और उनके ये आइकॉनिक लोग उन्हीं की देन हैं इतना ही नहीं, मॉम, हाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसकुल 3, बाला, पंगा, अंदादुन, छिचोरे, मुल्क, पती-पत्नी और वो जैसी कई ऐसी फिल्में हैं जिनके एक लंबी लिस्ट सार्थ हो जाएगी अगर हम उनकी टालेंट की बात करें तो अब आप इन सभी लुक्स को याद हीजे और हमें ध्यान से बताईएगा कि आपको कौन सा लुक बेस लगा था साथ ही साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर करेगा लाइक और शेयर और कर दीजी करने वाले हैं बॉलिवुड में डेब्यूट नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चानल बॉलिग्राइट स्टूडियो के एक फ्रेश नए वीडियो में मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट शुती बाहु पली के बाद मेगा ब्लॉग बस्ट हिट मूवी वैकुंता पुरा मुलो ने एक पैन इंडिया मूवी नहोने के बावजूद 200 करोल का कलेक्शन किया था अलू अरजुन की पॉपुलारिटी और उनकी लास्ट हिट मूवी और उनकी अपकमिंग फिल्म पुष्पा राज को लेकर वो काफी ज्यादा तर्चा में गिरे हुए हैं अलू अरजुन का न्यू रॉ लुक भी काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है वहीं मूवी की स्टोरी लाइन को लेकर काफी सारे रियूमर्स मारकेट में खड़े हो चुके हैं जहां मूवी को सेकंड पार्ट में रूलीज करने का सोचा गया है और डिरेक्टर ने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया था कि इस मूवी में विलिन की एंट्री फर्स्ट मूवी पार्ट के आखिर में होगी जिससे जाहिर होता है कि शायद मेन आक्शन फिल्म को सेकंड पार्ट में दिखाया जाएगा मगर बावजूद उसके फर्स्ट मूवी पार्ट के ट्रेलर में काफी ज्यादा आक्शन और तबा तोड़ फाइटिंग सीक्वेंस दिखाये गए हैं इस मूवी में अलु अर्जुन का रोल एक लॉरी ड्राइवर का बताया गया है अब सव साथ अलु अर्जुन की लवर का रोल भी निभाएंगी इस फिल्म की शूटिंग साउट के अलग अलग अलोकेशन में की गई है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अलु अर्जुन को कुश्पा राज मूवी में चिट्टू डालेक्ट में फिल्म के सभी डायलोग्स बोलने होगी रश्मिका मंदाना ने हाली में अपने एक इंस्ट्राम लाइव सेशन में पुश्पा राज मूवी को लेकर अपने एक्स्पीरियंस भी शेयर किया था उन्होंने बताया कि पुश्पा राज में कुछ ऐसा देखनी को मिलेगा जो कि फैंस को काफी ज्यादा खुश क वे टीम मूवी की शूटिंग कर रहे हैं साथ ही साथ अलू अर्जुन के साथ काम करने में उन्हें काफी ज्यादा अच्छा भी लग रहा है अलू अर्जुन की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि इस वेरी सिंपल एन स्वीट आक्टर उश्पा राज की शूटिंग का काफी ज्यादा भारी मात्रा में भीड एकटा हो गई सबीज ने अलू अर्जुन का बड़े प्यार से मिले और इंटराक्ट भी किया सकेंड वेव के चलते पुश्पाराज की शूटिंग को काफी मुश्किल से पूरा किया जा रहा है अभी उसका कुछ हिस्सा शूट करना बाकी है बीच में 28 एप्रिल को अलू अर्जुन ने अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करके अपने कोविट पॉजिटिव होने की जानकारी भी दी ती जिसकी कारण कुछ दिन तक अलू अर्जुन होम कॉरिंटीन थे जिसे वहां जा मूवी की शूटिंग कुछ टा फेस्टिवल या फिर 17 डिसेंबर के आज पास रखी जा सकती है तो वहीं पुष्पा राज का पोश्टल और टीजर अलू अर्जुन के बर्ट्डे के दिन जुलीज किया गया था लॉंच पर अलू ने अपने सभी रीजन के फैंसे उन्हें देर सारा प्यार और सपोर्ट के लिए उनका शुक्रिया अधा भी किया उन्होंने अपने नौत हिंजन हिंदी और अधर रीजन के फैंस के लिए अपना ग्राटिट्यूड इंग्लिश लैंग्विज में बताया और साथ ही हिंदी में भी उनके कुछ शब्द बहुत-बहुत धन्यवाद और शुक्रिया ने हिंदी ओडियंस का दिल जीत लिया उनकी स्पीश के बाद से ट्विटर पर उनके फैंस का उनके लिए प्यार बढ़ता ही जा रहा है और साथ ही नौधन साइज में उनकी फैन फॉलोइंग भी बढ़ती जा रही है हिंदी ओडियंस के बीज इतना अच्छा रिस्पॉं है और उससे काफी ज्यादा अच्मायर भी किया जाता है जिस तरह से हिंदी इंडॉस्ट्री के अक्टर्स सॉट सुंट व्यों करते हैं वैसे ही वो भी हिंदी इंडंस ज्यादा औरिंसज करना चाहते हैं और पुष्पा राज के इस मैसिफ प्री रूलीस सक्सेस के बाद से ही नोंने हिंदी इंडस्ट्री में अपना फैन बेज भी बना लिया है अलू अर्जुन हिंदी फिल्स को काफी ज्यादा पसंद भी करते हैं जहां बाकी तेलगू अप्टर्स अपने रीज इंडस्ट्रीज की अपकमिंग मूवी पर है सबसे ज्यादा फुष्पा राज पर है अलू अर्जुन का बॉलिवूड में आजनीव कमर आने के लिए फिलहाल कोई मूड तो नहीं है मगर जल भी वो बॉलिवूड मूवी में नजर आ सकते हैं उन्होंने काफी स्क्रिप्स पढ़ी है मगर उन्हें अभी तक कोई खास पसंद नहीं आया अलू अर्जुन को पहले अर्ट इन्यहोंने कास्ट करने के लिए अप्रोच किया गया मगर अर्जुन以後 Profण में काफी काफी इंटेन्स जूल उन्होंने मूना कर लिया धा उन्हेंने कहा था कि ये रोल उनके लिए नहीं है After that, पुष्टास बात बताएं तो दोस्तो शदा कपूर के फैंस और हिंदी सिनिमा के लिए ये बात काफी जादा बहतरीन और एक्साइटिंग हो सकती है और इसी वज़े से फिल्म को काफी फेम और काफी बज मिल सकता है तो आपका इस टेक्नीक के बारे में पुष्पा की सारी फिल्मों का उनके फैंस को लंबा इंतदार रहता है लिए कि फैंस पूरी कुशिश करते हैं कि उनकी हर फिल्म जॉप बच्चर साबिक है अब पुष्पा की ही बात कर लेकर उनकी फैंस करीब दो साल से इस पिक्चर का इंतदार कर रहे हैं जब से इस पिल्म का पहला कोस्ति रिलीज किया गया था आने वाले दिनों में कुश्पा का चलिगर भी रिलीज होने वाला है दोस्तों मैं आपको बता दू उस फिल्म में अलु अर्जुन की ओप बिल्स नाशनल फ्रस्ट कुष्मिका मान देना नजर आने वाले है कुष्पा में विलिन की तौर पर पहाद फजिल नजर आएंगे साथ ही इस फिल्म को डारेक्ट कर रहे है इसको तुमार कुष्पा आज इतने जादा लाइन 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 नहीं भी है क्योंकि इस फिल्म में बीड गॉर पर अलु अर्जुन नजर आने वाले हैं और अलु अर्जुन का स्टार्डम ही कुछ ऐसा है कि उसकी हर फिल्म ही लगातार चल्चा में बनी रहती है अगर कुष्पा स्टेस्फुल होती है तो उसका कुछ प्रेडिट अलु अर्जुन के मैस्फ पॉपुलारिटी को भी जाएगा आज उन्हें सीरियों में बात करेंगी कि आकर कैसे अलु अर्जुन साउथ के सूपर स्टार बन गए और क्यों उन्हें साउथ का स्टाइज यंग आईपिन कहा जाता है अलु अर्जुन में जादतर काम साउथ इंडस्ट्री नहीं किया है अभी तक वो बॉल्वूर्ट की पिसी फिल्म में अपना डेब्यूट करते हुए नहीं लिखे है उन्हें बच्वन से ही आक्टिंग और डान्सिं का शौक रहा था और इसी वज़े से उन्हें कई आडविटाइजमेंट्स भी मिलने रहे इसके बाद अलु अर्जुन को उनकी पहले फिल्म में जिसमें इने लीग किरडार नभाया था और वो धी गंगोद्री पिक्चर ल को आर्या कोया वज़ें्ट्री सि्वेकि लो जब स्पेटाइज एक स्कांट्स फिल्म घथी कारीव इस पिक्च्चर में उनकेकल शुख चिल्ट की काफी स्ञेपना होई इतना ही नहीं आर्याचाइज़के बार अल्लु अर्ज़न को कई अवर्ड से न्वादा किया था ज इसमें से अगर इसी के लुक्स को सबसे जादा अप्रिसियेशन मिलता है तो वो है अलू अर्जन, खास तोर पर उनकी ड्रेसिंग स्टाइल को लोग काफी पसंद करते हैं। दोस्तों हम सभी जानते हैं आनेवाले दिलों में अलू अर्जन की फिल्म पुषपा रिलीज की होनी वाली है। और कैसे अलू अर्जुन फिल्म की शुरुवाती दोर में एक खराब इंसान होते हैं लेकिन बात भी उनकी जुन्दिकी में काफी बदलावा जाता है। आप पुश्पा के भी कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट इच्छे में जरूर बताइए। अलू अर्जुन की मोस्ट अवेटेड अपकविंग मूवी फुश्पाराग जिसे सुकुमार ने जरेक्ट किया है। चल ये थीटर्स में अपना कमाल दिखाने वाली है। बावजूद इसकी ओडियंस अपनी एक्साइटमेंट कंट्रोल नहीं कर पा रही है। इस मूवी से रिलेटेड बार-बार कोई न कोई अफवा हर बार मार्कित में नजर आदी है। जिस वज़े से फैंस के एक नई फैंस थीओरी बननी शुरू हो जाती है। इस मूवी के लिए जहां टॉली वोड के हाइस पेड एक्टर्स में से एक अलू अर्जुन को कास्ट किया गया है। तो वहीं इस मूवी के बाकी की कास और क्रू भी फिल्म इंडस्ट्री के टॉप नैंबर से जुरी हुए। फिल्म प्रोड्यूसर ने अपने लेटेस इंट्यूव्यू में ये बात कन्फर्म करी है कि फिल्म को दो हिस्सों में रिलीस करा जाएगा। एसा तन्यक एक बड़ी बज़े ये है कि फिल्म की स्चोरी में एक बहुत बड़ा टाइम स्पैन दिखाया जाएगा। और इस पैन को एक मूवी में पूरे तरीके से दिखा पाना मुंके नहीं है। इसलिए हीरो और डारेक्टर ने साथ मिलकर ये डिसाइर किया है कि फुष्पा को दो पार्ट में रिलीस किया जाएगा। क्या आपको भी ये कुछ सुना सुना सा नहीं लग रहा। है ना ऐसा नहीं लगता कि पहले भी एक मूवी में ऐसा हो चुका है। जी हाँ बिलकुल सही सोचा आपने मेगा ब्लोकबस्टर बाहु बली मूवी में भी यही हुआ था। फर्स पार्ट में भी बहुत बड़ा स्पैंक होने की वजए से फिल्म को दो पार्ट में रिलीस किया गया। फिल्म के आखिर में फिल्म की बैक स्टोरी लाना और पूरी मूवी को रिवर्स में ले जाना ऐसा कॉंसेट पहली बार ही किसी मूवी के जरिये दिखाया गया है। कहा जाता है कि गाना है तो मूवी सुपर ही और जहां इस गाने की पूरी प्रेडक्शन, टॉप म्यूजिक, डिरेक्टर, फ्रेड्यूसर और ओस्कर बीनी स्टार के पास हो ऐसे में देखना दिल्चेस्ट होगा कि आखिर कितनी बड़ी सक्सिस इस मूवी को मिल पाती है। कि ये मूवी एक पैन इंडिया मूवी होने वाली है। तो सोचने की बात है कि जहां साउट सौंग्स में इतने बड़े स्टार को हायर किया जा रहा है। ऐसे में क्या इस सौंग का हिंदी में भी कोई डब बर्जिन या निव हिंदी सौंग भी लॉंच किया जाएगा। अ ऐसे में उनके पोस्टर में वही सेम लुप दिखा कर ओडियंस के बीच इतना क्रेश पैदा नहीं होता। चितना चौंड के मोस्ट टैशिंग स्टार अलू अर्जुन अपनी अपकमिंग मूवी के लिए काफी जाबा एक्साइड़ है। और पूरी टीम में बहुत जादा सिर्फ अलू अर्जुन के एक्शन पीन, लुक्स और फाइडिंग सीक्वेंस में पाफी तहरका मचा दिया। इस उनसी कोव मेरे लुप फॉरस से शूट किया गया है। जहां हाइप पुलिस कोस्ट और कम्प्रीट से क्योर्टिक ने इस तर्थी पर काम किया था। क्या ज पुछवारा मैं, मिरुस्लॉव, फुबार प्रजेंट को कि रादोस्तें, मिरुस्लॉव इंडिया में टीसी श्री राम और पॉलन का जाता है। टीसी श्री राम एंडिया के रिए अग दिया थे एक है, जो कि बुस्ती त़ले को फिल हंदशी इसे इसे काम करते है। पुछवाराज के लिए निम्फ हायर गिया। मिरुस्लॉव फिल्म में हिस्सा बनने का ये मौका पाकर खुछ नजर आ देती। और पैंस भी ये खबर सुनने के पास काफी जादा खुछ पेंगी। लेकिन ये खुशी के पल जादा समय तक नहीं ठैपाई दी। जी हाँ, सूतरों के मुताबिक, खबरों के अनुसार पुरुनो पैंडमिक की वज़ते वो वापिस जा रही हैं और उन्हें रिप्लेज करने की बाते चल रही हैं। बता दे कि अनु अर्चिन मिरुस्लॉव के साथ काम करने के लिए काफी ज़दा एक्साइट है। और ये एक्साइ ज़रूर बते थे लिए 100 तेलिव इंटर्फी से अटाच हो चुकी है लेकिन अब उन्हें जाना पढ़ रहा है इंटरनाशन ट्रावल में सेफटी बनी लिए इसलिए सब्स्रिक्शन और गाइलेंस को फॉलो कर दे हुए उनको एक एक ट्रावल जोन में रखा हुआ है। य करने के चैंज चल दा जिसे फिल्म की विज्वालिटी और तादे इंटिक्शन पर सामें आती है। अभी प्रिष चिनमाटर्फ अपना कमान दिखा चिने फैट्बू फिल्म्स में जिहां बूश्तों इस से पहले ये खुशिश कुष्पा राज के लिए थी हुई थी लेक अब क्या नया काम के आपका बॉलीग्डफ स्टूडियोज में अल्डू अर्चन की अपकर फिल्म पुश्पा ने अपनी अनाउस्टन के बात से इंडिया में फैंसमी मचा रखी है। कभी फिल्म की हिरोई तो कभी फिल्म का विल्म का गाना फिल्म आय दिन किसी ना किसी क करेंगे जिसका जवाब तो सब चानना चाते हैं लेकिन पता किसी को नहीं है। ऐसी कौन सी सीप्रेट खबर जान देंगे हैं हमारी वीडियो को एंग तक देखें और अगर आपको हमारा वीडियो पस लाइक और शेयर करना बिल्कुलना भूले। जब से को इनकी अनाउस् कुष्पा फिर में अर्चुन की मां का नाम कुष्पा हो सकता है। जित्सों बेहत प्यार करते होंगा और उचुन की मत के बाद ही इसलिए हमकी यादों को हमेशा अपने साथ रखने के लिए उन्होंने अपना नाम कुष्पा ही रखने के तो कुष्पा कहना है कि क्या पत पर हमने ये गुस्की सुलजार ही लिए एक्चिली इस नाम के पीछे बड़ा ही सिंपल का कारण है जितना डीज में जाकर फैंस में सोचा उतनी मेहनत मेकर से नहीं थी फिल्म में अलु अरुचिन के कैरेक्टर के नाम खुश्पक नारायन रखा गया है जिने सब प्यार से खुश्पा बुलाते हैं और इसी वज़े से फिल्म के लिए इस टाइटिल को चुना गया आफ्ट और पूरी कहानी इस किर्दार के एक प्रूमी दी बताते ही कि इससे प पूरी कहानी इस पर बेस थी केजिये पर किसका राज होगा शायद इसी चीज को वोईट करने के लिए त्यूकर मार ने सेशा चलम को फुश्पा कर दिया इस ते फिल्म का टाइटल काफी क्यासी भी हो गया और और इंक्लूसर की और सिर्योसिती लगाने वाला हो गया है य दोस्तो आज बात करेंगे आज की फैवरेट और मोस्ट आइलेशन डाशिंग आक्टर अलू अरजन की मोस्ट एंटिसिपेटेड मुवी पुश्पाराज के बारे में दोस्तो पुश्पाराज का टीजर जब से रिलीस किया गया है और अपने बोधे पर टीजर के फैंस के लिए इंगलिश में स्पीज देते हुए और हिंदी में उनके लिए कुश शब्द कहते हुए उन्हे धन्यवाद कहा है और इतने सबोर्ट के लिए उनके शुकर गुजार हुए है तबी से ही दोस्तो नौर्ट साइड में भी अलू अरजन का क्रेस दिन पर दिन ब मुवी ने रातो रात सूपर सिंसेशन बना दिया था दोस्तो पुश पराज को लेकर हर दीन एक मार्गेट में नई अवा सुनने को मिलती है मुवी की स्टोरी लाइन एक रियल लाइफ इंस्टेंट पर बेस्ट है रीसिंट्री आ रही खबरों के अनुसार अलू अरजन इ में डबल रोल करते हुए नसर आ रही है जी हाँ दोस्तो सूर्सिस की माने तो जहां अलू अरजन का एक किरदार समगलर के रूप में नसर आएगा तो वहीं दूसरा किरदार बिजनसमैन के तोर पर दिखाया जा सकता है अब दोस्तो पुश पराज के नए और पुराने पो अगर इस बात को सही माने तो हो सकता है कि फिल्म में विलन और आक्टर दोने का रोल अलू अरजन साथ में नवाते हुए नजर आया अब दोस्तो सोचिए जिसे बॉलिवड मुवी डॉन में हुआ था जिसमें असले डॉन तक पहुशने के लिए पुलिस वालो ने एक नकल जाए जहां से उनके दंदे को अपरेट किया जाता हो और अब दोस्तों रियूमर्स में कितनी सचाई है वो तो अब फिल्म मेकर्स क्लियर करेंगे तब ही पता चलेगा वंडर मुवी रिलीज होने का तब तक इन पजार करना पड़ेगा सभी को और दोस्तों इन सभी खबर इंटर कनेक्टेड होते हैं और फिल्म स्टार फैन्स के बिना कुछ नहीं है इसलिए साउथ में देगा जा सकता है कि अलुए जिनकी फान फॉलिंग काफी ज़्यादा बड़ी है अपने क्लोस फरेंड और साथ इसाथ उनके फैन्रल में वो खुद उनके घर गए थे बॉल क्योंकि 99% यह फिल्म 17 दिसेंबर 2021 को ज़रूर रिलीस होगी इस फिल्म की कहानी को लेकर भी काफी सारे रूमर्स पैल रहे थे सब अपने अपने तरीके से कहानी अजियूम करने लगे थे लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दू शुरवात में अलु अर्जुन एक बिस हेलो फ्रेंश आप देख रहे हैं बॉलिग्रास स्टूडियो में हूं सोनी कजयल अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलु अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नजर आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी अच्छे से हो गया तो यह बहुत जादा सूपर हिट रहेगी क्योंकि जो हिंदी ओडियन्स बार बार इन्हें खबरे देनी पड़ती है का फिर्म रिलीज हो रही है तो प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए इसलिए हिंदी ओडियन्स के लिए स्पेशल ही अलु अर्ज इवेंच साथ ही जितने भी ये बॉलिवुट के चैनल है उनमें इंट्रिव्यू देते हुए नजर आएंगे अलु अर्जुन साथ ही आपको बता दे कि एक खबर ये भी है कि कपिल शर्मा शो में भी इसलिम का प्रमोशन हो सकता है तो सोचिए अलु अर्जुन अगर कपि जनाने वाली है विजय सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील कर दिया गया है सूर्या जो कि अलु अर्जुन के साथ और भी फिल्मों में नजर आ चुके हैं तो वह विलन का किरदार करने वाले हैं साथ ही सुकुमार इसे डारेक्ट करने वाले हैं जो कि अलु के साथ भी काम कर चुके हैं तो बहुत सारी जोड़ियां रिपीट हो रही है एक हिसाब से लगाया जाए और सेंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगे अलु अर्जुन उनके जो तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80 से 90 का यह एरा है जिसमे कि अलु अर्जुन की जो शॉर्ट है चेक शॉर्ट दिख रही है बेल बॉंटम पैंड साथी उनके हाथ में स्टील के घड़ी है जो कि 80 के दौर में पहनी जाती थी तो उसी टाइम का यह दिखाया जाएगा आंदर प्रिदेश के जंगलों में फिलहाल इसकी शूटिंग और बहुत कुछ खास है जैसे की अलु अर्जुन का लुग जो की कुर्ली हैर उन्होंने केरी किये हैं और जितनी भी फोटो तब से उनकी सामने आ रहे हैं उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव अलु अर्जुन नजर आ रहे हैं और भी इसी तरह का धमाल मचाते हुए नजर आएंगे फिल्म में आक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों आपको किना अंतजार है अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा का ये जरूर बताईए और ये नॉर्थ में कितना बड़ा धमाका मचाएगी निचे कॉमें सेक्षिन में अपनी राय जरूर लिखिएगा और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए अजिए इजारा के इंद कर दोफारो है उन्य जयादा ये प्रहदा है इसी बात के लिए इतना वायलेंस मेरी यही प्रोब्लम है सान्य मारता ज्यादा हूं किन्त किन कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एई सवर मैं असा ही हूँ भूख लगती है तो पेट पर खाता लीन दाती है तो जीवर सूता और गुस्सा अलो अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपन बात करेंगे साउथ के स्टाइल स्टार अलो अरजुन की जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुश्पा और बहुत ज्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोग शेयर किये गए है और शूटिंग से भी एक वीडियो लीक हो गया था कुछ तस्वीरे लीक हो इस फिल्म को सुकुमार डिरेक्ट कर रहे हैं लेकिन सुकुमार बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि जो शूटिंग लोकेशन है उसके एक भी फोटो वाइरल हो और लीक हो इसलिए उन्होंटे कड़ी सिक्यूरिटी रग दी है और जिसने भी लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिये हैं कि आखिर कौन इसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाहते और एकदम से धमा का मचाना चाहते है इसके लावा आपको बदा दे पुष्पा का बजट भी हाई रखा गया है डेट सो करोड का इसका बजट होने वाला है पैन देगा हिंदी की अगर हम बात करें और हंड्रेट परसेंट ओक्यूपेंसे रही थेटर्स में अगर पैंडेमिक सही हो गया एकदम और लोग आने लगे थेटर्स में तो यह फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अग उइधी में यह total collection, overall collection की बात करें तो 200-23 करोड फिल्म अ criminal का Around 60 करोड की कमा लेगी वर्डवाइध की बात करें तो 20 करोड का ओवर्शी से करेंगी पहले दिन तो इस हिसाब से lifetime collection के हम बात करें तो वर्ड वाइड ये 500 करोड की कमाई कर सकती है हिंदी तामल तैलगु से 300 करोड कमा लेगी और 200 करोड हो गया हिंदी में तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम total lifetime collection की बात करें तो 500 करोड की कलेक्शन आराम से पुष्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलु अर्जुन के जो फिल्में है उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइड भी उनकी फैन फॉलिंग बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का कलेक्शन अगर आता व्यूस के मामले में भी और फैन फॉलिंग काफी तग्री है इसके लावा उनकी अपॉजट इसमें रश्मी का मनाना दजर आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री और लेडी बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है फिल्मों में तो दोस्तों इतना तो ये तैह है कि ये फिल्म धमाल ही मचा पाएगी और सेंडल वूड जो लकडी होती है उसके स्मंगलिंग करते हुए दिखाये जाएगा विजय सेतुपती इसमें होने वाले है एक और विलन का लाम सामने आ चुका है वो है आरिया और आरिया अलु अर्चुन के साथ और फिल्मों में भी नजर आ क्या इस नए के दा से बदल चाहिए भी नीतरी की च्छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलु अर्चुन की फिल्म पुष्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वजह इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं देने वाली तस्वीरों की वजह से तो कभी अपने जिम वर्क आउट की वीडियो से लेकिन जल्द ही अभी अपना काया पलट करने जा रही है अपनी एक खास फिल्म के लिए तो क्या पैयार है उन्हें एक ऐसे रोप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने पहले ही सोशल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा है अलू अरजुन जिन्होंने बच्पन में ही अपना आक्टिंग करियर चिरंचीवी जैसे बड़ सतारों के साथ फिल्म डैडी से शुरू कर दिया था वहीं रश्मिका चाहे इस फील्ड में नई हो लेकिन अपने काम से अवल है अभी नीतरी 24 साल के सभी नीतरी ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबो के साथ सरीलेरू निक्यवेरू और भीशमा जैसी ब्लॉग बस्टर फिल्म पुश्पा में रश्मिका के किरदार की बात करें नौन ग्लामरिस रूप में दिखाया जाएगा रशमिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंधरपदेश के चित्तू जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी ले रहे हैं वही के जीएफ की शीन मिम्रुनाल वाला किर्दार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे चिकी है सुन्दर और चालेंटेड आक्ट्रिस पर जी हां संजलीला भंसाली जिन्होंने आईश्वर याराय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम और देवदास से बढ़ला वहीं दिपका पादुकोन के फिल्म गोलियों की रासलीला, रामलीला, बाजीराव, मस्तानी और पदमावत ने दिपका के करियर को ऐसी किक दी जो शायद सलमान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजे लीला भंसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोईन ढून रहे हैं और ये खोज शायद अब रश्मिका परा कर रुख गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या श्रीशक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलू आरजुन फिल्म फिल्म पुश्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपर हिट फिल्म आर्या कर चुके हैं और पुष्पा को मैत्री मेकल्स बैनस बेरूल के कर रहे हैं और जो अलुम अर जिन और डारेकटर को औरतला श्रीवा के साथ फिल्म हाश्टाग एए ट्वेंडी वन से भी जुड़ गए हैं फिल्म पुश्पा डारेक्टर सूकुमार, अलुवारजन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड़ के रखा है और ये फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद हैं जिन्होंने कई तेलगो हिट गाने दिये हैं वहीं आपको उर्वशी रोटेला का गाना डैडी मम्मी हैनी घर पे याद है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी प्रसाद ही है सूकुमार की रामचरण के साथ हिट फिल्म रारंग स्थलम में भी देव श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्रसाद ने म्यूजि थी और पुश्पा को इस साल की शुरुवात में लॉंच किया जगया था अलू अर्जुन्स टैरर पुश्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ अधसियों को कोरोना वाइरस में पॉजिटिफ पाया गया इसके बाद फिल्म की शूटिंग तुरंत रोग दी गई और सेट प हमें अपने जवाग कमेंच करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिग्राच स्टूडियोज को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिम्नल अलो अर्जन स्टार पुश्पा फ क्या है साथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतर इंज फिल्म के साथ तेज़ी से पॉप्लिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेंड करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेनिंग स्टोरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट ही नहीं बल्कि साथ में ही कई डीजियन सिनेमा भी रेस में आ चुके हैं और कई केसे में तो बॉल्यूर से बढ़िया कॉंटेंट परोस रहे हैं हर तपके से जुड़े लोग अब साउच सिनेमा की तरफ देखने लगे हैं और इसकी बदोलत साउच स्टार्स की फैन फॉल इस एक्सपेक्टेड इस त्यालगो फिल्म की एंटिसिपेशन आस्मान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलवर्जन इसी धंदे में काम कर रहे हैं एक लॉरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्ल फिल्म के प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आये डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहली एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के च पतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सैनल उट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहां वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पूस्टर सामने आने के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अरजुन इस फिल्म में एक ग्रे शेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फॉर्स में इसलिए अलूर जुन खुद भी रेर सैंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चलाएगा इसी लुक में वो विलेन के करीब पहुच जाएगा जो सैंडलूट स्मगलर माफिया हैड होता है क्यों इस धनली का पता चल जाता है अपने फॉर्स प्रोजेक्ट पर काम करते हुए तो एन में होता है घुमासा नियूद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बलकि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे हैं अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनम दिन के मौके पर अलू अर्जुन ने सब को सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि ये पैन इंडिया फिल्म होने वाली है पहली बार अलू अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वो बहुत अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लूग भी शेयर किया गया था जिसमें की अलू अर्जुन बहुत ज़ादा मेजिंग लग रहे थे सोशल मीडिया पर बहुत ज़ादा पसंद भी उन्हें किया था और लूग के पीछे मेकप आर्टिस्ट और लूग डिजाइनर प्रती प्रतिशील, हैदर, मॉम, 102, नॉट आउट, ठाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसफुल 3 बहुत सारे फिल्मों में मेकप आटेस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फिल्म में भी उनको लुक देने के लिए प्रतिशील बहुत ज़ादा मेहनत करी है उन्होंने और ये लोग सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोग शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही अन्नाउंस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर श पोस्टर है वो शेयर किया है और पीछे से आप देख सकते है और लोगों के हाथ में भी कुलाडी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे है और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथ ही अलो अर्जुने से पुषपा एक एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है और इसे डिरेक्ट कर रहे हैं सुकुमार जो कि अलो अर्जुन के साल आर्या और आर्या टु में भी उन्हें डिरेक्ट कर चुके है फिल्म है अलो अर्जुन के अलावा आपको विजय सेतु पती प्रकाश राज जगपती प्रिश्ट भूमी काम में नजर आएंगे यह फिल्म लाल चंदन यानि की सैंडल वुड जो लकडी होती है उसकी तसकरी पर अधारित है फिल्म की प्रिश्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द घूमती वही नजर आएगी यह दक्षरी आंधर प्रदेश में पहाडी शेत्र का हिस्सा है यानि की बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें विज्य सेतु पती और अलू और जुन एक दूसरे के आमने सामने होने वाले है यानि की खदनाना के अक्शन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना पुषपा का नीचे कमें सेक्शन में ज़रू बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को ये फिल्म रिलीस होने वाली है तो आप कितने एक्साइटेड है इस सिल्म के लिए जल्दी से लिग डालिए नीचे कमें सेक्शन में और इसी तरह के दूसरे बॉलिवुड टॉलिवुड हलिवुड अपडेट्स के लिए हेलो एंड वेल्कम टॉ पॉलिग्रास्ट्यूज के कौन नई चट्पिटी वीडियो में हुष्टियार होना आपकी आज की होस्ट और आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पा के बारे में पुष्पाय एक अपकमिंग इंधियन तेलगू लागोज अक्शन फ्रिलर फिल्म है जुसे डाइरेक्टर अलेखा सूकुमार ने है सूकुमार ने अपना डारेक्शनल डेब्यू sitna 24 में फिल्म आर्या के दुआरा किया थ refers अध खाफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अक्टर्स अलु अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती, बाबू, प्रकाश राज, धननजे, सुनील, गिरीश उठमन और वेनला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग रोल में थे आपको बता दे कि फिल्म पुश्पा को प्रोड्यूस मेत्री मुवी मेकर्स अन एस्सोसियेशन विद मुत्तम शेटी मीडिया के तहट प्रोड्यूस किया था फिल्म पुश्पा का म्यूजिक देवी प्रसाद स्कोरिंग के तहट रिलीस किया था फिल्म पुश्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलगू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेट वर्जन में डब्ड किया जाने वाला है जनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनाउंस किया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की क्रियेटिव डिफरेंसिस की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का आइडिया ड्रॉप कर दिया और उनका नेक्स प्रोजेक्ट सरी लेरू नेकेवारू फिल्म को साइंग किया था जिसे डारेक्ट अनिल रवी पूरिस ने किया था बाद में अलु अर्जुन ने प्रोजेक्ट साइंग किया सुकुमार के साथ उनके फिल्म में अज लीड अक्टर काम करके सुकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा थर्ड कोलाबोरेशन है साथ में सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेट सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि मुष्पा को फॉर्मली लॉंच किया गया था ऑख्टूबर 2019 में दिसेंबर 2019 में डियरेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था केरला के athi rapidly falls पर फिल्म पुष्पा का first schedule केरला में ही shoot किया गया था फिल्म को COVID-19 पैंडमी की वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टार्ट करी गई थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतु पती बहुत चचा में थे दी आंटेगोनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पार्ट बन गए रश्मिका मंदानाल को एपरिल 2019 में आज़ लीड आक्टर कास्ट किया गया था और जगापती बेबी और प्रकास राज को की रोल्स करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतु पती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कनड़ा के फेमस आक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुश्पा को की शूटिंग फिर से शुरू हुई थी तब सुनील को सपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्ट्रैस वीडियोस को सब्स्क्राइब भी जरूर करें हम जल्दी लौटिंग एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्क्रिट्प्राइटर है रुशाद इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों केंता कम गिंद कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एए सर मैं असा ही हो भूख लगती है तो पेट पर खाता लीन दाती है तो जी भर सूता और कुछ सा आता है तो पूर कर लगता असा तो आता है तो आता है तो बहुत है तो प्रॉब्ल असा जी क्या तो बहुत है तो क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर के शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी माशा के साथ साथ कई और माशाओं में भी रिलीज होने वाली है यह ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में एसस राजा मॉली की फिल्म बाहुबली तब बिग्निक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वोर्जन की फ्रिडक्शन कर धाग एश्विन की फिल्म और सिधाथ अनंद की फिल्म में भी पन इंडिया रिलीज होने वाली है उसके बाद के जीए चांटर 2 को भी एक बहुत धहमाखेदार पन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साउथ इंडियन एक्ट् पाचुकी है बॉलिवर में वही सिल्क स्मिथा सॉंदर्य काजल अगर्वाल त्रिशा कृष्णन जैसी अभी नीत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई हाला कि वो सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद हो रही है और साथी साथ विजे के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना का भी रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइटल मिला था ये क्रश पहले देशा पार्टनी को भी मिला था रश्मिका मंदाना एक के बड़े-बड़े हीरोस के सांग काम करके अपने करियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही हैं तेलगू, तम्मिल और कनड में अपने फिल्मी करियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों मे भी रंग जमाना चाहती है, कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू ओफर हुई थी, RSVP के सारे फिल्मे और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कह दिया था, इसमें उनके आपसिट होंगे सिधात मलहोतरा, मगर हाल सिधात मलहोतरा का करियर इतना स्मूद नहीं जा रहा, हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर उनके प्रयास ज्यादा काम्याब नहीं हो पा रहे हैं, तो इसलिए रश्मिका अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मज ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिया, तो एक तरह से कहां जा सकता है कि अलू अरजुन को इस बार सोनी मैक्स पर नहीं बलकि थीएटर में भी हिंदी में हम सब देख सकते हैं केवल रश सब्सक्राइब कर दिया है, बहले है ताउस स्टार की फिल्म पैन इंडिया रिलीस नहीं थी, बावजूरी से इस फिल्म की सक्सिज ने उन्हें पूरे देश में चर्चित कर दिया है, अब अलू अरजुन अपनी अग्ली फिल्म पुश्वा को लेकर बिजी है जो पैन इं पर बहुत जाने वाला है, अलू अरजुन ने हाली में केजी अफ डारेक्टर प्रशान नील के मुलकाद की है, वो हैदराबाद में आज प्रशान नील के बार स्पार्ट किये गए, यहां उन्हें देखने के लिए लंबी लाइन लगी थी, अलू अरजुन ने वहां से नि प्रशान नील की यह मुलकाद किसी आने वाले प्रोजेक्ट पर बात करने को लेकर है, इस खबर पे अलू अरजुन के फैंस में भारी क्रेश है, वहला आपको बताते कि प्रशान नील की केजी अफ टूब बनकर तयार है और जल्दी क्येटर में पहुचने वाली है, इसके जवाल का जवाब उमीद है कि जल्द मिलेगा, वेल दोस्तों, आपका क्या कहना है एक मीटिंग के बारे में, इंजे कमिंग बॉक्स में आपनी राइश है, क्या बॉलिवोड में अपने कदम जमाने का इरादा है इनका, तो आए जानते हैं, हलो और वाल्कम टू बॉलिग वैसे अगर इस सवाल मुझसे पूझा जाए, तो मेरा जवाब होता है, हाँ, और मुझे पता है, आप सभी जो इस वीडियो को देख रहे हैं, आधे साउट इंगिन होंगे और आधे होंगे नौर्ट इंगिन, तो आप लोगों ने, मैं नौर्ट इंगिन वादों से सवाल कर रही हूं, आप लोगों ने भी साउट इंगिन फिल्मे तो जरूर देखी होंगी, ना आप सभी को वो भाषा समझाती, ना आप सभी को समझाता है कि वो लोग क्या बोल रहे हैं, पर आप इन फिल्मों को देखना बड़ा इंजॉय करते हैं, और वैसे हम कई सारे तीवी में काम करते हुए भी देखा है, जहां हमने रजनिकांत को अमिताब बच्चन के साथ देखा है, वहीं एक तरफ शारुखान के साथ भी देखा है, और साथ-साथ एश्वर्याराय के साथ उनकी फिल्म रोबोट में तो देखा ही देखा है, उस फिल्म को भला किसने मिस किया होगा लेकिन जिस तरीके से इन अक्टर्स को साउथ में पूजा जाता है उन्हें वह रिकाग्निशन उस लेवल का रिकाग्निशन बॉलिवुड में नहीं मिल पाता है दोस्तों आप सभी को एक मज़े की बात अगर मैं बताऊं तो वह यह है कि रजनी कांथ को पूरे साउथ में इस तरीके से पुदा जाता है कि जब भी उनकी फिल्म रिलीज होती है तो वहां पर पूरी नेशन वाइड हॉलिडे डिक्लेयर कर दी जाते है जी हां और साउथ इंडियन फिल्मों का बिजनेस जरा बड़ा है यहां पर बॉलिवुड में भी इन फिल्मों को बहुत ज सुनी हुई भाशा में अपने पास के नज़दी की सिनमा घरों में भी बेख सकते हैं तो इसी बात को ध्यान में रखकर बाहुबली फ्रेंचाइज और केजी फ्रेंचाइज ने फिल्मों को डप करकर सिनेमा में रिलीज किया है और यहां तक कि साहू जैसी फिल्मों में हि इंडी आक्टर्स को भी लिया गया है साउथ के मशूर अक्टर अलू अर्जुन अभी तक इस सब को नोटिस करते आ रहे थे वैसे तो उनकी ओडियन्स तमिल ओडियन्स तन्नड ओडियन्स यही सब लेकिन अब वो अपने इस टागेट को बदरना चाहते हैं हागी में एक इं सब्सक्राइब करना और मैं जैनी शाहनवाज लेती हूं आप सभी से विदा क्या अलू अरजन की फिल्म पुश्पा में होने वाली है उर्वशी रौदेला क्या होने वाली है पुश्पा के खास बाते कब तक यह फिल्म रिलीज होगी है हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं बॉलिक्रास स्टूडियो मैं हो सोनी का जयार पुश्पा की लगातार अपडेट हम आपको देखते ही रहते हैं एक और अपडेट सामने आई है पुश्पा में बहतरी डांस तो उर्वश्पा करती ही है साथ ही उनके जो लोक्स है वो वाकई कातिलाना है और आपको बता दे पुश्पा जो फिल्म है उसका हाल ही में शूर शूरू किया था लुवर्जुन से से भी बहुत सारी तस्वीरे लीक हुई थी और जब लीक तो सुकुमार जो की इस फिल्म के डिरेक्टर है वो नहीं चाहते कि कोई भी तस्वीर सामने आई इसलिए उन्होंने टाइट सेक्योरिटी कर ली है कि सेट से कोई भी तस्वीर बाहर न जाए वो बहुत बड़ा सर्प्राइज देने वाले है इस फिल्म के जरीए आपको ब साथ ही आपको बता दे इसमें सेंडल वो जो लकडी होती है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाई देंगे अलु अर्जुन और इसमें विजय सेतु पती भी एहम भूमिका में नजर आने वाले है वो पुलिस का करदार करने वाले है और शायाद अलु अर्जुन कैसे बच पर हमें अपने स्टाइलिश स्टार अलु अर्जुन नजर आएंगे जब हम इन्हें छोटी स्क्रीन पर देखते हैं टीवी पर देखते तो मज़ा आ जाता है लेकिन सोचिए बड़े परदे का अनुभाव किस तरह से होगा जब ग्रैन एंट्री होगी और इसमें खाली ए एंटर्टेइन्मेंट फिल्म यह होने वाली है क्योंकि एक्शन तो है ही साथ ही आपको उर्वशी रौतेला का धमाकितार डांस भी इस वद में देखने को मिलेगा तो दोस्तों कितना इंतजार है आपको अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा का नीचे कॉमें सेक्शन मे जरूर बताएगा फिल्हार उसकी शूटिंग चल रही है और अगले साल तक इसे रिलीज किये जाने का प्लान है तो लिखे नीचे कॉमें सेक्शन में कितना इंतजार है पुष्पा का अलुर जुन आपो कैसे लगते हैं और इसी तरह के दूसरे बॉलिवड टॉलिवड की आने वाली फिल्में नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिग्राथ स्टूडियोज में आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पा से जोड़े कुछ नई अपडेट तो इस वीडियो को एंद तर जरूर देखे अग अबसूरत लोग प्रिया आट्रस रश्मिका मंदना के फांस को उस वक्त सबसे बड़ा सर्प्राइज मिला जब सर्च इंजिन गूगल ने आट्रस को नाशनल क्रश ऑफ इंडिया 2020 फीमेल घोशित किया गूगल ने नाशनल क्रश शर्च करने पर रश्मिका का नाम परिण मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे लोगों से इतना प्यार मिलेगा मेरा दिल मेरे फैंस के पास है 24 साल की रश्मिका दक्षिन भारत के अलावा उत्तर भारत में भी काफी लोग प्रिया है रश्मिका ने कंडर तमिल और तेल्गू फिल्मों में काम किया है और रश्मिका एक साल बाद ही 2017 में आक्ट्रिस में फिल्म के हीरो रक्षिक शिती के साथ सगाई रचाली थी लेकिन कुछी महीनों में दोनों के ब्रेक अप की खबरे सामने आने लगी यही ब्रेक अप उनका ग्लो अप साबित हुआ क्योंकि महस 24 साल की यह अभिनीतरी साउथ की टॉप में गिनी जाने लगी है और बड़े बड़े नामचीन आक्टर्स के साथ रश्मिका की जोडी बनाए गई जिसमें एक नाम फिल्म पुष्पा का सामने आया और पुष्पा में रश्मिका साउथ के मशूर अभिनीता अलु अर्जुन के साथ दिखाई देंगी फिल्म की स् ही में रिलीज हुई फिल्म सौरावाई पोट्रो के सफलता के बाद अपनी अगले फिल्म पर फोकस कर रहे हैं और उनकी 40 फी फिल्म होगी ट्विटर पर पहले ही गोशनी की जा चुकी है कि अभिनेता निर्देशक पंडी राज के साथ एक फिल्म कर रहे हैं और फिल्म मे इस वक्त पुश्प की शूटिंग अंधर प्रदेश में हो रही है और वही अपनी पॉपिलारिटी के चलते रश्मिका अपने से 13 साल बड़े आक्टर के साथ स्क्रीन शेयर करने जा रही है लेकिन सारी लेरू निक्की वारू ने में अपने से 20 साल बड़े आक्टर महेश वर्यराय पर अपने से छोटी उम्र के हीरो के साथ काम करने पर सवाल उठाए गए थे देखे कैसे समय बडल गया वहीं क्या समय सही में बडल गया या केवल समय मेल आक्टर के लिए समय बडला है साथ ही क्या वज़ा है कि फिल्म पुश्पा में विलिन विजय सेदुपती इतने मशूर हैं अपनी आक्टिंग का लोहा मनवाच चुके विजय से तुपती साउथ के राजकुमार राओ या आयुशमान खुराना कहे जाते हैं जिसके फल्स वरूप वो आमिर खान की अगली फिल्म में भी काम करने जा रहे हैं एक आक्टिर के साथ विजय प्रडियूसर, लिरिकिस्ट और डायलोग राइटर भी हैं और विजय तमिल फिल्मों में मुख्य रूप में काम करते हैं इसके अलावा कुछ तेल्गू, मल्यालम और हिंदी फिल्मों में भी काम कर चुके हैं अभिनीता को उनके प्रशन सकों और मीडिया द्वारा मकल सेल वन के रूप में जाना जाता है पीजा, सुपर डिलक्स और पेटा जैसे विजय सेतुपती की फिल्मों ने अभिनीता की वर्सिटालिटी को दिखाया विजय ने कई अभॉड्स को अपने नाम किया है और अपने आगे की फिल्मों के साथ वो अभॉड्स का सिलसला बरकरार रखेंगे और जल्द ही वो रितु हसन के साथ फिल्म लाबम में भी दिखाई देने वाले हैं तो क्या एक मुख्य खलनाया का अभॉड्स जीतने के बाद पुश्पा में विलन का करदार निभाना आसान होगा विजय सेतुपति के लिए क्या होगा वहीं क्या विजय की पॉपिलारिटी टेक कर देगी अलो अरजना रश्मीका की पॉपिलारिटी को हमें अपने में ज़रूर बताए वहीं अगर आपको हमाई वीडियो पसंद आई होते से लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिग्राथ स्टूलियोस को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिम्रन रावत ने लिखी है इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर्राइब मारता ज्यादा हों किनता कम गिनकर मारने के लिए ये कोई डाइटिंग थोड़ी है दोस्तों क्यों फिल्म पुष्पा की मजबूत करी और आक्टर विजे से तुपती हो रहे है ट्पिटर पर बदनाम आंतर प्रदेश के जंगलों में हुई फिल्म पुष्पा की शूटिंग शूरू और क्या इस बार अलू अरजुन सहित फिल्म के सबी सितारे मनाएंगे जंगल में दिवाली दोस्तो अपने जंगल में मंगल की कहावत तो जरूर सुनी होगी लेकिन क्या आपने जंगल में दिवाली के बारे में सुना है जेहां दोस्तो इस बार लगता है स्टायलिस्तार अलू अर्जुन अपनी दिवाली जंगलों में रश्म का मंदाना के साथ मनाने वाले हैं 12 नवंबर से शुरू हुई अलू अर्जुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग के लिए आंतरप्रदेश के शेश्चलम जंगलों में पहुची पूरी टीम यहां दोस्तों फिल्म से अलू की तस्वीर सामने आई जिसमें वो ब्राउन रण की शूर्ट और पांट में दिखाई दिये हैं उनका चहरा तस्वीरों में नहीं दिखाया गया लेकिन पुश्पा के पोस्टर से मिलता जुलता दिखाई दिया बनी का अफ़तार जहां दोस्तों अलू अर्जुन के जनम दिन यानी की 8 एप्रिल पर निर्माता उने पुश्पा के पहले फोस्ट लोग पोस्टर को साज़ा किया और उसके शीशक को भी दिलीज किया जो कुछ समय में सोशल मीडिया पर वाइरल होता भी नजर आया दोस्तों आगे बढ़ते हुए निर्माता इसे कम से कम चालक दल के साथ शूट करने की योजना बना रही है और फिल्म टीम में शामिल प्रतेक तकनीशियों को नियमित अधार पर कोविड-19 परिक्षन देने के लिए कहा जा रहा है जिया दोस्तों अलुर जुन 2021 की शुरवात में फिल्म को पूरा करने की योजना बना रहे हैं और फिर अपनी अन्य चीजों पर काम करने की सोच रहे हैं हम आपको बता दे फिल्म रश्मिका मंदाना एकवन अधिकारी की भूमे का निभाती नजर आने वानी है ट्विटर पर फिल्म के सितारे और टमिर अभी नीदा विज़सेतुपती ट्रेंड कर रहे हैं और ये ट्रेंड दोस्तों नेगेटिव वजह से है और इसका ना सिर्फ रिकेट से संबंध है बलकि पर उसी देश श्री लंका से भी ये जुड़ा हुआ है दोस्तों विज़सेतुपती श्री लंका के स्पिनर मुथ्या मुरली धर्म की बायो पिक में काम कर रहे हैं जिसका पहला मोशन पोस्टर रिलीज हुआ है ये मोशन पोस्टर रिलीज होते ही तमिल लोगों ने विज़सेतुपती पर हमला बोल दिया जिया दोस्तों का कहना है कि लाखो तमिलों के हत्यारे श्री लंका देश के क्रक्रिट सितारे की बायो पिक में काम करना एक दम गलत है जी यहां दोस्तों मुध्या मुली धरन पर बन रहे हैं इस फिल्म का नाम 800 है ट्विटर पर अब तक लाखो लोग है अश्रक शेम और विजए से तुपती कोई साथ ट्वीट कर निकते नाजर आ रहे हैं दोस्तों लोग विजए से तुपती की फिल्मों के बहिसकार की भी बात कर रहे हैं वहीं कि इस फिल्म की वज़े का फिल्म पुष्पा में काम करना तो मुश्किन नहीं हो जाएगा जह पर जानी जाती हैं दोस्तों रश्मिका को साथ की सबसे महेंगी हिरोईन भी कहा जाता है और वहीं रश्मिका से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि उनके घर इंकम टाक्स देपार्टमेंट ने चापा मारा है अधिकारियों की जार्च परताल दौरान आक्ट् का केवल 24 साल की है और इतनी सी उम्र में उन्होंने डियर कॉमरेट जैसी सूपर एट फिल्मों के साथ महेश भाबू और अलु अर्जुन जैसे बड़े कलाकारों के साथ काम करने का मौका पाया दोस्तों भई क्या जानते हैं साउट की इस चोल बुली सी दिखने वाली आक रश्मिका ने अपनी फिल्म के रिक पार्टी में हीरो रक्षिट शेटी से सगाई रचा दी थी लेकिन ताल मेला बन पाने की वज़े से दोनों ने 2018 में सगाई को तोड़ दिया दोस्तों महीं क्या गुड़ चाहती है अपने फ्यूचर हस्बिन में रश्मिका बंदाना त तैयार होंगे महीं रश्मिका 2021 की शुरवात ने अलू अर्जन के साथ पुष्पा में दिखाई देंगी साथ ही उनकी दूसरी फिल्मों में पोगरू और सुल्तान शामिल है तो दोस्तों क्या है आपकी नजरों में कोई रश्मिका के लिए सूटबल दुला कौन से यंग पुलिवड आक्टर के साथ जोड़ी जम सकती है रश्मिका की फिल्मों में हमें अपने जवाब जरूर बताएगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करें असल्म पुष्पा की कहानी पर लगा गया है दैन क्यों फिल्म को बंद करना पड़ सकता है डिरेक्टर सूकुमार को और क्या विशाखा पटनम पहले पहुंची पुष्पा की तीन क्या लेना देना है इस लोकेशन का फिल्म से अलो अर्जुन की आने वाली सुन पुष्पा पर एक साहितिक साजिश्रच्रे कारोप लगाया जा रहा है जिसे मूल रूप से लेखक वेमपली गंगाधर ने लिखा था वेमपली ने दावा किया है कि फिल्म पुष्पा की कथानक उनकी तमिल कहानी कुली के सामने से है ज इसमें दिखाया था कि कैसे फिल्म पुष्पा की कहानी के रूप से वही कहानी थी जो लंबे समय पहले प्रकासित हुई थी लेकक ने यह भी बताया कि वह विवाद को भरकाने की कोशिश नहीं है बलकि जंता को पूरे मामले के बारे में जागरू करने की एक छोटी सी पुनमी के लिए उन्हें साहित्तक आदमी के युवा पुरुसकार में समानित किया गया था गंगाधर के पुरुसकार विज्वेता प्रस्तुत मोलकला पुनमी तेरा लगू कथाओं का संग रह यह किसानों के दर्शाओं से इर्द गिर्द बुनी गई है तेलगु कवी ग अधिकारिक टिपटी नहीं की गई है हाल ही में चुरिंजीवी अभिनेती फिल्म आचारे को भी साहतिक चोरी के लिए दोशी ठहरा आगया है लेखक राजेश मंदूरी ने भी दावा किया है कि फिल्म की पटकता उनकी फिल्म के संबान थी वहीं पुषपास सूकुमार द रिलीज होने वाली थी लेकिन महामारी के कान इसके रिलीज आगे खिसका दी गई निर्माताओं ने पहले ही इस फिल्म से अलू अजुन को फॉर्स्ट लुक पोस्टर जारी किया था जिसने फिल्म प्रडेमियों और अलू के प्रिशन्शकों के बीच अच्छी चर्चा प पटनम में एक विश्य रूप से निर्मित सेट पे होगा वर्तमाल में पुष्पा का सेट मेर्दू मिली में वन पर चल रहा है उनके कहानी चंदन के स्मगलिंग से जुड़ी है और कहानी तिरमुल्ला के पहाड़ी शेतर शेष चलम वन की प्रिश्ट भूमी के खिलाफ स् तुन बोली सीखी, फिम के देनमाताउं ने इस बात की पुष्ची भी की कि वे फिम्म एक एक्शन सीक्वेंस के लिए के लिए 6 करोड़ रुपे की भारी भरपाई करने वाले हैं जिस वज़े से ये फिल्म एक काफी हैम सीक्वेंस रहेगी वहीं इस सेक्वेंस में कहीं अ हमारा नुमान है कि वह फिन पुश्पा के सेट की तरफ रवाना हो रही थी काले रंग की टी-शट और फॉर्मल पांड पहंडे डीयर कॉमरे रभिनेट्री काले रंग की स्टाइल में स्वैक के साथ गुमती दिखाए थी उनके बाल खुले होने के साथ मुखोटे का स्टालिस्ट चश्मा लगाए वैं दुनिया के जीतने के लिए तयार बॉस लेडी की तरह लग रही थी बगता है स्टालिस्ट और अलु अर्जुन को कॉम्पेटिशन देने के लिए मैदान में उतर गई है रश्मिका भही क्या कहना आपका इस नई जोड़ी के बारे में क्या अलु अर्जुन और रश्मिका के भी इज फिल्मी केमेस्टि जमेगी या नहीं हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में बताएं आज के इस खास वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ हमारे चानल बॉलिग्राद पर इसी तरह नई फिल्मों के ट्रेलर्स और दिल्चस्ट ताक्स देखने के लिए से सब्सक्राइब करना न भूले आज के हमारी स्क्रिप्ट अलु अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या क्या तैयारिया कर चुके है कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलु अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप थेटर आल लेना होगा तो मज़ा तो आएगा ही इसके अलावा आपको बताते कि अलु अर्जुन ने भी कमर कसली है और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगे जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया तो ये बहुत जादा सूपर हेट रह हैं क्योंकि दौर्स इंडिया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है लेकिन ये फर्स टाइम हो रहा है तो अलु अर्जुन ने पूरे जान छोग दी है एक पिया टीम उन्होंने रखी है जो कि आब सारे इवेंट और नाइस करने माले हैं प्रमोशनल इवेंट साथ ही जितन इतना भयंकर मज़ा आने वाला है दोस्तों ये बात वागए बहुत बड़ी एकसाइटमेंट भरी है और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगड़ी है रश्मी का मंदाना इसमें निजर आने वाली है विजह सेतु पती है और विलन का न पारी जोडियां रिपीट हो रही है एकसाब से लगाया जाए और सैंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगी अलु अर्जुन उनकी तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s स 90s का यह एरा है जिसमें की अलु अर्जुन की जो शर्ट ह चेक शोर दिख रही है बेल बॉंटम पैंड्स दिख रहे है साथी उनके हाथ में स्टील के घड़ी है जो कि 80s के दौर में पहनी जाती थी तो उसी टाइम का यह दिखाया जाएगा आंदर प्रिदेश के जंगलों में फिलहाल इसकी शूटिंग चल रही है और बहुत अप्रेसिव अलू अरजुन नजर आ रहे हैं और फिल्म में भी इसी तरह का धमाल मचाते हुए नजर आएंगे फिल्म में आक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों आपको कितना अंतजार है अलू अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा का यह जरूर बता इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हूं गिनता कम गिनकर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है अलू अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपनिंग रह सकती है पुश्पा की वर्डवाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़र में बनाया जा रहा है पुश्पा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्रास स्टूडियोज मैं हूं सोनी कज्वाल बात करेंगे साउथ के स्टाइलिस्टार अलू अरजुन की जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुश्पा और बहुत ज्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोक शेयर है और जिसने भी लीग किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिया है कि आखिर कौन इसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाहते और एकदम से धमाका मचाना चाहते है इसके लावा आपको बदा दे पुश्पा का बजट भी हाई रखा गया है 500 करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इंडिया यह फिल्म है यानि कि पाच भाशाओं में रिलीस की जाएगी और पहली बार अलू और जुन हमें हिंदी में भी बड़े परदे पर नजर आएंगे तो बॉक्स ओफिस प्रेडिक्शन की अगर हम बात करें तो अभी से अ ओपनिंग आराम से देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले अलग भाशाओं से जो बाकी भाशाओं में रिलीस हो रही है उससे 60 करोड यह उक्यूपाई कर ही लेगी इतना कलेक्शन यह कर ही लेगी खाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में यह टोटल कलेक्शन ओवरॉल कलेक्शन की बात करें तो 200 से 500 करोड यह फिल्म आसानी से कमा लेगी वर्ड वाइट की बात करें तो 20 करोड का यह ओवर सीज कलेक्शन करेगी पहले दिन तो इस हिसाब से लाइफ टाइम कलेक्शन की हम बात करें तो वर्ड वाइट यह 500 करोड की कमाई क तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम टोटल लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करें तो पांसो करोड की कलेक्शन आराम से पुष्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलु अर्जुन के जो फिल्में है उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइ इन भी फिल्में आती है उनका हिंदी डव जो वर्जन आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूस के मामले में भी और फैंफोलिंग काफी तगडी है इसके लावा उनके अपोजट इसमें रश्मी का मन्नाना दजर आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री और लेड सामने आ चुका है वो है आरिया और आरिया अलु अर्जुन के साथ और फिल्मों में भी नजर आ चुके हैं तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कलेक्शन कर लेगी और कितना इंतुजार है इस फिल्म का नीच अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली है रश्मी क दर्शकों को क्या इस नए के दा से बदल चाहिए अभी नीतरी की छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलु अर्जुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वजह इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती ह आज इस वीडियो में हम फिल्म पुश्पा से जुड़े कुछ नए अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं तो इस वीडियो को एंद तक जरूर देखें अपनी खुपसूर्ती और क्यूटनेस की वजह से हर जग अचा रही है करने अभी नहीं तरी रश्मे का मंदना अभी अपने जिम वर्काउट की वीडियो से लेकिन जल्द ही अभी ग्लामर डॉल अपना काया पलट करने जा रही है अपनी एक खास फिल्म के लिए तो क्या पैयार है उन्हें एक ऐसे रूप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मे का जल्द की स्मगलिंग की कहानी पर आधारे थे अलु अर्जुन का बीहर लुक लुक पहले ही सोचल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा है अलु अर्जुन जिन्होंने बच्पन में ही अपना आक्टिंग करियर चिरंचीवी जैसे बड़ सतारों के साथ फिल्म डैडी से शुरू कर साथ सरीलेरू, निक्कीवेरू और भीशमा जैसी ब्लॉक बस्टर फिल्म में दी फिल्म पुष्पा में रश्मिका के किरदार की बात करें तो ये पहली बार होगा जब रश्मिका ऐसे अफ़तार में दिखेंगी हमेशा ग्लामरिस अंदाज में देखी गया भी नेतरी आंदरपदेश के चित्तूर जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल ट्रीनिंग भी ले रहे हैं वही के जीएफ की शीना यानी श्रीनिदी शिट्टी के बाद अब कंणर व्यूटी भी चल पड़ी है तमल सिनिमा की तरफ जल्दी रश्मिका तमल फिल्म सुल्तान में कार्थी के साथ दिखाई दे सकती हैं और क्या आप जानते हैं श्राइद कपूर की अगामी फिल्म जोसी में म्रुनाल ठाकों से पहले रश्मिका को फिल्म में म्रुनाल वाला किर्दार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल् का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम और देवदास से बदला वहीं दिपिका पादुकौन के फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला बाजीराव मस्तानी और पदमावत ने दिपिका के करियर को ऐसी किक दी जो शायद सल्मान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थ अलू आरजुन फिल्म पुश्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपर हिट फिल्म आर्या कर चुके हैं और पुश्पा को मैथ्री मेकल्स बैनर्स बैरूल के कर रहे हैं और जो अलू आर्जुन और डारेक्टर को औरतला शिवा के साथ फिल्म हाश्टाग AA21 से भी जुड़ गए है फिल्म पुश्पार डारेक्टर सुकुमार अलू आर्जुन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड़ के रखा है और ये फिल्म के म्यूशिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद हें जन्होंने कई तैलगू हिट गाने दिये है वहीं आपको उर्वशी रोटैला का गाना ढड़ी मम्मी हैनी घर पे याध है उस गाने के म्यूशिक डारेक्टर ही भी प्रसाद ही है सूकमार की रामचरण के साथ हिट फिल्म रारंग स्थलम में भी देश श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्रसाद ने म्यूजिक डारेक्ट किया है एक इंटव्यू के दोरान न्यूजिक डारेक्टर देवी श्री प्रसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वहीं फिल्म से जुड़ी खास बात ये है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोक दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग काफी जोरो सोरो से चल रही थी और पुष्पा को इस साल की शुरुवाद के लौञ्ज किया गया था अलू अरजुन स्टेरर पुश्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ सदस्यों को कोरोना वाइरस में पॉजिटिफ पाया गया इसके बाद फिल्म की शूटिंग तुरंत रोग दी गई और सेट पर सभी की शुरक्षा और साथ धानियों को ध्यान में रखते हुए निर्माताओं ने जैनुरी तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मे का भनसाली की हिरोईन कहीं फिल्म पुष्पा की जी एफ टू से क्लाश तो नहीं करेगी आपको क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंस करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें अलो अर्जन स्टारर पुष्पा फिल्म की स्टोरी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतर इन फिल्म के साथ तेजी से पॉपलिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इन इस एफर्ट का रेजल्टेंट है कमाल का सिनेमा जिसके काफी चाहने वाले है तो हम सेफली यह कह सकते है कि कॉंटेन के मामले में अब बस बॉलियूट ही नहीं बल्कि साथ में ही कई रीजियनल सिनेमा भी रेस में आ चुके है और कई केसे में तो बॉलियूट से बड़िय साथ हैं मुद्दे पर स्टाली स्टार अलु अर्जुन की और कनाड़ा क्रश रश्मी का मंदाना की मच अवाइट फिल्म पुश्पा रिलीज होने जा रही है और एस एक्सपेक्टेड इस तेलगु फिल्म की एंटिसिपेशन आस्मान छू रहा है फिल्म का प्लॉट जिसमें अलु अर्जुन इसी धंदे में काम कर रहे है एक लौरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने भी इस मामले में चुपिसद रखी है पर जिस देश में इतनी क्रेटिव ओर्डियंस हो वहाँ क्रेजी थि लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वह कि फिल्म की फीमेल लीड यानि रश्मी का मंदाना का करेक्टर है पुश्पा और प्लॉट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता ह है पुश्पा एक फॉरेस्ट ऑफिसर है और लीड हीरो अलू अर्जुन का लव इंटरेस्ट है पुश्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सैंड अलूट की तसकारी करने वाला लोर अर्जुन इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफी को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन तियोरी की तरफ इसमें अलू अर्जुन और रश्मिका के कैरेक्टर की तो पहले से शादी हो चुक में इसलिए अलू अर्जुन खुद भी रेर सेंडलूट का स्मॉगलर बन जाएगा और लोडी चलाएगा इसी लूप में वो विलेंग के करीब पहुच जाएगा जो सेंडलूट स्मॉगलर माफिया हैड होगा और जिसने उसकी बेहन को इसलिए मारा होता है क्योंकि इस ध कर दो कब रिलीज होने जा रहे हैं अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुश्पा की खास बाते हेलो फ्रेंड्स आप देखने हैं बोडिग्राफ स्टुडियो मैं सोनिका जयाल आपने ज पुश्पा को बड़े परदे पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नॉर्थ में भी अलु अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलु के जन्म दिन के मौके पर अलग अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेयर किया गया था जिसमें की अ अलु अर्जुन बहुत जादा मेजिंग लग रहे थे सोशल मीडिया पर बहुत जादा पसंद भी उन्हें किया गया था और लुक के पीछे मेकप आर्टिस्ट और लुक डिजाइनर प्रतिशीर सिंग का हाथ था जो कि बहुत सारी फिल्मों के लिए औरेडी अवार्ड ज बहुत जादा मेहनत करी है उन्होंने और ये लोग सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोग शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलु अर्जुन ने हाल ही में आज ही अनौन्स कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें कि उनके हाथ में कुलहारी नजर आ रही है पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नजर आ रहे है उनके साथ बहुत सारे लोग दिख रहे हैं वो एक पेड़ पर बैठे हुए है और साथी अलु अर्जुन ने अग्रेसिव मोड मे नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथ ही अलु अर्जुन ने से कैप्शन दिया है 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 पुष्पा लोडिंग इन थीएटर स्रॉम 13 ऑफ ऑगस्ट 2021 एक्साइटेड तू मीट यू आल इन सिनेमाज दिस यार और सिर् अलु अर्जुन के साल आर्या और आर्या टू में भी उन्हें डारेक्ट कर चुके हैं फिल्म में अलु अर्जुन के अलावा आपको विजह सेतु पती प्रकाश राज जगपती बाबु जैसे कलाका नजर आएंगे और एक्ट्रस की बात करें तो रश्मी का मंदाना एक ब फिल्म की प्रिष्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द घूमती वही नजर आएगी ये दक्षरी आंधर प्रदेश में पूर्वी घाट के पहाडी शेत्र का हिस्सा है यानि कि बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें विजह सेतु प होने वाली है तो आप कितने एक्साइटे रहे जल्दी से लिग डालिए नीचे कॉमें सेक्षिन में और इसी तरह के दूसरे बॉलिवूद, टॉलिवूद, हलिवूद अपडेट्स के लिए लो एन वेलकम टू बॉलिवूद नई चटपिटी वीडियो में हुश्रिया रोरा आपकी आज की होस्ट और आज अंबाग करने वाले हैं फिल्म पुश्पा के बारे में पुश्पा एक अपकमिंग इंडियन तेल्गू लैंग्विज अक्शन फ्रिलर फिल्म है जुसे डारेक्टर अलेखा सूकुमार ने है सूकुमार एक इंडियन फिल्म डारेक्टर, प्रिड्यूसर अन स्क्रीम राइटर है जो की प्रीडॉमिनेंटली तेल्गू सिनिमा में ही काम करते हैं उन्होंने अपने कारियर की शरुआत अज राइटर की थी और उन्होंने मोहन और वीवे विनायक को भी असिस्ट किया है सूकुमार ने अपना डारेक्शनल डेब्यू 2004 में फिल्म आर्या की द्वारा किया था और ये फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अक्टर्स अलू अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती, बाबू, प्रकाश राज, धननजे, सुनील, गिरीश उठमन और वेनला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग डोल में थे आपको बता दे कि फिल्म पुश्पा को प्रोड्यूस मेतरी मुवी मेकर्स अन एस्सोसियेशन विद मुत्तम शेटी मीडिया के तहट प्रोड्यूस किया था फिल्म पुश्पा का म्यूजिक देवी प्रसाद स्कोरिंग के तहट रिलीस किया था फिल्म पुश्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलबू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेट वर्जन में डब्ड किया जाने वाला है जनवरी 2020 में पहले डारेक्ट सुकुमार का अनाउंस किया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्ट सुकुमार की क्रिेटिव डिफरैंसिस की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का ऐडिया ड् 갑 कर दिया कोलाबोरेशन है साथ में सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेड सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को फॉर्मली लाउंच किया गया था उक्टूबर 2019 में डिसेंबर 2019 में डिरेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफ सब्सक्राइब करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पार्ट बन गए रश्मिका मंदानल को एपरिल 2019 में अस लीड अक्टर कास्ट किया था और जगापती बेबी और प्रकास्ष राज को की रोल्स के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जुलाई 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतुपती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कन्नडा के फेमस अक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुश्मक की शूटिंग से शुरू हुई थी दब सुनील को सपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉलक्रास वीडियोस को सब्स्क्राइ भी जरूर करें हम जल्दी लॉटिंग एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्क्रिट्प्राइटर है रुशाद इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किनता कम गिंग कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है सवर मैं असा ही हूँ भूख लगती है तो पेट पर खाता लीन दाती है तो जीवार सूता और गुश्सा आता है तो परूब कर लगता सवर्ण थान तो जाइब कर दो तो जाइब कर दो जाएब नाइब कर दो डाइब कर दो बादाना कर दो प्रॉब्लम क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर के शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉन्ट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलिगराश यूडियोज में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इलियन फिल्म इंडास्ट्रि के कई फिल्म में पैन इंडिया रिलीज यानि की अपने ओरिजिनल भाशा के साथ साथ कई और भाशाओं में भी रिलीज होने वाली है ये ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में S.S. राजा मॉली की फिल्म बाहु बली तब बिगनिक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रड़क्शन करन जोहर के धर्मा प्रड़क्शन ने किया था उसके बाद बाहु बली स्टार्ब प्रभास की पुपिलानिटी की वज़ा से उनकी फिल्म साहू को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्म में राधे शाम और आधी पुरुष और साथ में नाग एश्विन की फिल्म और सिधात अनन्द की फिल्म में भी पैन इंडिया रिलीज होने वाली है उसके बाद फिल्म केजी अफ चांटर टू को भी एक बहुत धमाकेदार पैन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साउथ इंडियन आक्ट्रेस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्री देवी, जया प्राडा, एश्वर्या राय, असिन, दिपिका पादुकोन, तापसी पनू जैसी को जभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मिथा, सौंदर्य, काजल अगरवाल, त्रिशा कृष्णन, जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई हाला कि वो सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद्ध हो रही है और साथी साथ विजे के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना का भी रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइटल मिला था ये एक क्रश पहले देशा पार्टनी को भी मिला था रश्मिका मंदाना एक के बाद ही बड़े बड़े हीरोस के साथ काम करके अपने करियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही है तेलगू, तम्मिल और कनड में अपने फिल्मी करियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हाँ कह दिया था इसमें उनके उपसिट होंगे सिधात मलहुतरा मगर हाल ही में सिधात मलहुतरा का करियर इतना स्मूध नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे है मगर उनके प्रयाज ज्यादा काम्याब नहीं हो पा रहे तो इसलिए रश्मिक अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के आपोसिट फिल्म ढूंट रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलू अरजुन की एक फिल्म आई अलू अरजुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिया तो एक तरह से कहां जा सकता है कि अलू अरजुन को इस बार सोनी मैक्स पर नहीं बलकि थीएटर में भी हिंदी में हम सब देख सकते हैं केवल रश में का कि उस ख्वाइश की वज़ा से दोस्तों साथ फिल्म के एक्टर अलू अरजुन इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्ची चैक्टर है उनके पिछले फिल्म अला वैकूर्ट पूरम की धुवाधार सक्सेज ने उन्हें पूरी दुलू अजिर संग अग्री फिल्म की तैयारी करेंगे इस जवार का ज हुआ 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 है कब तक रिलीस होगी फिल्म पुष्पा केतने अब वाद्स जीट चुकी है रश्मे कमंदना नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है मिताहे दिल से आप सब का स्वागत करती हूँ बॉलिग्राद स्टुडियोस की आज की इस नई वीडियो में जहां हम बात करेंग अब कमिंग फिल्म पुष्पा के बारे में तो दोस्तों आप इस वीडियो को एं तक जरूर देखे ताकि सारी अपडेट्स आप तक बहुत सके और अगर अभी तक आपने हमाई चानल पर अपनी फेवरिट मूवीस रूलेटेट अपडेट्स नहीं देखे हैं तो जल्दी और वाई रवी शंगर में जो मैथ्री मूवी मेकर्स के असोसियेशन में मुट्टम सेटी मीडिया से हैं अब दफिल्म स्टार अलु अरजुन आण रश्मी का मंदिना जबकि जगपती बाबु भी है प्रकाश राज धनन जय और सुनील भी सपोर्टिंग रोल में नजर आ आने वाले हैं जैसा कि प्रशंसक पुष्पा के निर्माताओं को अधिकारिक अपडेट के साथ आने का इंतिस्दार कर रहे हैं एक नई रिपोर्ट अब ऑनलाइन सामने आ रही है ये दावा करते हुए कि फिल्म का टीजर अलु अर्जुन के जनम दिन पर रिलीज किया ज इवला कि ये रिपोर्ट के अनुसार पुष्पा के दो स्कूट शूटिंग स्केडियूल्स पिछले महीने राप अप हुए थे और निर्माताओं ने ट्विटर पर इसकी घोशना भी की थी उन्होंने लिखा था टीम पुष्पा ने नवेंबर 2020 और जनवरी 2021 के दोरान र थांक यू रंपा चोद्वारम और मार्देवली अब हम निश्यत रूप से फिर से वापस आ जाएंगे उन्होंने ट्विटर पर लिखा वही अगर हम रश्मिका मंदना की अपकमिंग फिल्म की बात करें तो उस लिस्ट में पुष्पा के साथ सार्श शामिल है मिशिन अदवालू मिकु जोहालू और सुल्तान ये सारी फिल्में 2020 में ही रूलीस होने वाली हैं दोस्तों अवार्द की बात करें तो हमारी इंडियन नाशनल क्रश यानि की रश्मिका मंदना नहीं अभी तक पाच अवार्द्स जीते हैं जो की है बेस्ट जेब्यूटें फीमेल वही उन्हें 9 नॉमिनेशन में भी लिया गया था रश्मिका मंदना आज की डेट में उस लिस्ट में भी शामिल होती है जो की महेंगी अक्रिस के बारे में होती है तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं कि रश्मिका अपना जादू बिखेर पाएंगे फिल्म में अपनी क्यू इन कारों उसी हुई पुश्पा फिल्म के शूट शीडियों में देरी या इस डिले की वज़ा से पुश्पा की रिलेस टेट पर भी फर्ग पर सकता है पुश्पा फिल्म के बारे में क्या अपडेट दी है फिल्म और टेलेविशन के फुल फॉर्म में काम करने का सिलसिला अभी दो-तीन महीने पहले ही शुरू हुआ था कि अभी से ही इसमें आच्छाने आने लगी पड़ते हुए कोवीट के इसे एक बार फिर से इंदिया के लिए सरदत बने हुए है और इसी कारण से काफी सारे मुवीश या तो थियेट्रिकल रिलिस को अभी के लिए स्किप कर चुकी है या फिर कर्रेंटली शुट हो रही ही फिल्म के शुट शीडियूल में गड़बरी हो गई है और कास्ट इंद क्रियू की सेफटी को मद्यनजार रगती हुए इन शीडियूल को अभी पोस्ट पॉन ही करने में मेकर्स ज्यादा तवाजो दे रहे है इसे दिले का शिकार हुई है अलो अर्जुन की पैन इंडिया रिलीस पुषपा इस फिल्म की शूट स्टार्ट हुए काफी टाइम तो हो चुका है पर अभी तक इस मैसिव प्रोजेक्ट के दो शीडियूल ही पूरे हो पाये थे अब जैसे ही इसका अगले शीडियूल की तयारी कास्ट इंड क्रियू ने शुड़ू की तो इनका रास्दा कात लिया कोडोना ने क्योंकि फिल्म काफी बर स्केल पे बनाई जा रही है तो जाहिर सी बात है इसमें क्रियू भी काफी ज्यादा काम कर रहा है इसलिए इस डिले का असर सीधा इस फिल्म की रिलीस पे ज़रूर पढ़ने वाला है और मेकर्स के लिए रिलीस की डेडलाइन को पकर रखपाना लगबग नामुम्किन सा हो जाएगा पर जैसे कि हम सब जानते हैं सुकुमार एक ऐसा डारेक्टर है जो शूट के मामले में कोई जलबाजी नहीं दिखाते हैं इनका सिधानती यही है ताइम चाहे जितना लग जाए पर हर काम होगा तसलिबक तो शूट तभी शूट होगी जब कंडिशन थोड़ा कंट्रोल हो जाएगा फिर चाहे इस डिले की भरपाई फिल्म के रिलीज डेट को खिसका के ही क्यों ना करनी पड़े हाला कि रिलीज डेट पे मेकर्स तभी कुछ फाइनलाइस कर पाएंगे जब फिल्म के शिडियू अब ये वाइदा पूरा होगा या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन अभी तक जो अपडेट हमें अलो की तरफ से मिला है वो तो मात्रतो तेलिगू वर्ड्स का है खगे देले अब इसका क्या मतलब है ये हम अभी क्लियर कर देते हैं अलो अर्जुन एक देलिगू मोवी के लाँच इवन्ट में चीफ गैस्ट वन कर गए थे तो वहाँ जब उनसे पुछपा की शूट के बारे में डीटेल पूछी गई तो उन्होंने इस सिर्फ दो शवदों में बयान किया कगे देले जिसका लूसी मतलब ये है कि फिल्म की शूट मस्ट और ये ही करना भी पड़ा है पुछपा फिल्म के मेकर को वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और साथ ही सौट के सूपरस्टार अलू अरजुन और रश्मी का मंदना के फिल्म पुछपा की पहली जलक सामने आ गई है इसका खुलाशा करता हुए मेकरस ने एक धमाके दार वीडियो शेयर किया है इस वीडियो को देखने के बाद अलू अरजुन के फैंस बेहद एकसाइटीड हो गए है इस वीडियो में हमें अलू अरजुन का चेहरा भी नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन उनका अंदाल सी उनकी सबसे बड़ी पहचान है जहां इस फिल्म क चोटा टीजर भी कमाल का है दोस्तो देखा जा तो वहीं कुछ दिनों पहले फिल्म के विलन को लेकर अपडेट सामने आया था मेकस ने फिल्म के विलन से फैंस को इंट्रोड्यूस करा दिया जहां बताया गिया कि इस फिल्म में नैशनल अवार्ड विनर मलयालम एक्टर फहाद फासिल फिल्म में विलन के कैरेक्टर निभाएंगे इसक्रिन पर अलू अरजून और फहाद की टक कर देखने लाएक होगी दोस्तो बात करें फरस्ट लुक की तो वीडियो में देखने को मिला कि इसमें कोई एक वेक्ती जंगलों के बीच भाग रहे जिसके दोनों अरजुन भाग रहे हैं और उनकी चेहरे पर रेड कलर का यह कपड़ा क्यों है तो दोस्तों पता चलेगा जब फिल्म 13 अगस्त को रिलीज होगी आपको बताते कि इस फिल्म को डारेक्ट कर रहे हैं सुकुमार यह फिल्म 13 अगस्त को तेल्गू तमिल हिंदी कंणर और मल् कि ओडियोंस को ध्यान में रखते हुए बनाया जा रहे हैं ताकि इसका आनंद सभी लेंग्विजिस के दर्शक उठा सके क्योंकि इस फिल्म से अलू अर्जुन मैसिव स्टार पावर हैं इसलिए मैं पूरा विश्वास है कि इसकी कहानी को ज्यादा लोग पसंद करेंगे पुशपाफ फिल्म की कहान ही एक एक्शन एंटर्टेनिंग स्टोरी है जिसके जरीए दर्शकों को फ्रेस और जबरदस्ट कॉंसेट देखने को मिलेगा वेल दोस्तों देखा जा तो अलू अर्जुन की जितने भी फिल्में होती है काफी फ्रेश और काफी डिफरेंट हो और जब उन फिल्मों में अलू अर्जुन का तड़का लगता है तो फिल्म और धहमाकेदार हो जाती है तो दोस्तों आपको कैसा लगा ये फिर्स्ट ग्लिम्प आफ पुश्पाफ फिल्म नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राइश अपनी सी बात के लिए इतना वालेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिंकर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है ऐसा कौन सा कारण था जिसकी वज़े से पुश्पा मूवी से विजे सेतुपती की एक्जिट हो गई और उनकी जगह कौन लेने वाले हैं साउट स्टार अलू अजन की नेक्स्ट फिल्म पुश्पा के लिए सभी लोग काफी एकसाइट हैं और ये जानना चाहते हैं कि 2020 की हिट अल्ला वईकुंठ पूरा मलू के बाद वो क्या कुछ नया लेकर आ रहेंगे तो आपको बता दे कि इनकी अगली फिल्म होगी धाकर अक्शन एंटर्टेनर पुश्पा की स्टोरी रेट सांदल वूड की स्मगलिंग पर बेस्ट होगी जिसमें अलू हमें इसी धंडे में काम करते हुए लॉरी ड्राइवर बने दिखेंगे इनी के आपकोजिट फिल्म में रश्मिका मंदाना भी होंगी इनके रोल के बारे में हमें जादा कुछ पता नहीं लेकिन हेरो हेरोन के अलावा एक और इंपॉर्टेन्ट रोल होता है स्टोरी में जी हाँ वो है विलन का तो जी विलन के रोल के लिए भी मेकर्स ने एतागड़ा कंटेंडर पहले चुना था जो की थे विजय सेतुपती और सीरिसली एक ऐसे अक्टर हैं जो साइड रोल में होके भी में अक्टर की परफॉर्मेंस पो डॉमिनेट कर देते हैं और दिली तमन्ना तो यही थी कि काश यही होते फिल्म में विलन पर मेकर्स को इन्हें हटाना पड़ा और इसके रिगार्डिंग रीजन्स भी देते हैं अलावार्ण यह ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इखलादे हैं तुम जड़ा सा खून देंकर इतुना तर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुक्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसके कोई की मत नहीं है जिसका तिल पक्तर का उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तवी नहीं है इस मलक की मिट्टी उटके खून से नहीं हुए अपने एक राक्षस को तो दबोच हुआ लेकिन उसके साथ उस से भी बड़े राक्षस को बचा लाएं आपनल करना के अजिए अजिए अदेशा करते हैं अजुज़ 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 वगज़ वा इसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया पर कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को इसकी जड़ों से ही इगला दिया तुम जड़ा साथ खून दिकर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफ़ा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसकी कोई की मत नहीं है जिसका तिल पतर का उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर गेटों की तब ही लिए है इस मनक इमिटी उतके खून से बहना ही हुए उनने एक राक्चस को तो दो बोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा लिए जुआ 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 है अल्लावाण यहां ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रेटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इखला देगा तुम जड़ा साथ खून देखकर इतुना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां पहद मुक्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पत्तर का उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तवी नहीं है इस मलक की मिटकी उचके उन से नहीं है हमने एक राक्षस को तो दबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा लिए अगर्ड़ा अगर्ण आगर्ण जिखा इसका कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया या कभी सोचा गी प्रिजिश हकूमत को उसकी जड़ों से ही इपला देए तुम जरा साथ खून पे कर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां पहर मुत्टफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेगार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका तिल प्थरका उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बादा शेशा चलम के जंगलों में पुश्पा को दोड़ने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनट जपलॉई की भावरा पेट की पहाड़ीों पर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये जिन पर भरोसा करते हैं उनसे दुखा खाना क्या होता है मुझे पताए इसे छोड़के गल्ती कर दिया काट देने का था उसे काट दुखानी पड़ेगी वो जब इदर था तब तेरी भड़ गई थी क्या कि अरे अरे फ्टिया करता हम नहीं हुई कि खुश्पा नाम सुख्या फ्लावर्स अंजे क्या कि मैं इतरी टांग अडाने को नहीं आया कि राज करने के लिए आया मैं पहाड़ी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये पूल सिलत पच्छोद पर मिले आठ घोलियों के निशाप ए यह क्या कर रहा है तू कोलियों से घायल पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बसाई गोलिया उताचरा है कि पुश्पा कम भी रूप से सख्मी गवा है शेशाचलम की जंगलों में पुश्पा कुटमूने के लिए पुलीस ने इक स्पेशल यूट डिपलॉई है अब बस यह देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह कामाता था अब तुमाला महित्या का पुश्पा ने पईसों का क्या क्या है ठीके शाभी पुश्पा नेहीं कर वाए पुश्पा नहीं हमारे लिए थार पंदाए अरे वो आम बेरेगों को खाना खिलाथा था रेकिंग नीज जंगलों में लगाये गए वाइल लाइफ सर्वलेंस कैमरा का वीडियो हमारे चानल ने अभी प्राप किया है ये कैमरा जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी फुटेज अब आप हमारे स्टिटी केबल स्क्रीन पर देख सकते हूं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है अब रून पुष्पा का पुष्पा को दोड़ने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनिट डिपलॉई की भावरा पेट की पहाड़ी उपर पुलीस ने पुष्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लत्वत शोड़ने आठ भूलियों के निशान जिन पर भरुसा करते है उनसे दूखा खाना क्या होता है मुझे पता है उसे छोड़ के गल्ती कर दिया तार्ट देने का था उसे कर दूखा था तब तेरी फड़ देही थी क्या अरे फ्टिया करता हम नहीं हुए था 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 तब तेरी फड़ देही थी क्या कि खुष्पा नाम सुक्या फ्लावर्स हमें क्या रहा है तो अब भाई तरी टांग अड़ाने को नहीं आया राज करने के लिए आया मैं पहारी उपर पुलीस ने पुष्पा की कुछ कपड़े बरामत किये पुल से लगपड शोट पर मिले आठ गोलियों के निशा ए यह क्या कर रहा है तुछ पुष्पा हुआ दिरुपती जेल से फराए इसी कोशिश में पुलिस ने पुष्पा पर बसाई गोलियां उताचरा है कि पुष्पा कम भी रूप से जख्मी गवा है शेशा चलम के जंगलों में पुष्पा को दूणने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूट डिपलॉई गी है पुष्पा करते हैं अचलम के फुटेज अब हमारे स्टी केबल स्क्रीन पर देख सते हैं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो सम्झो शेर आया है लेकिन जब शेरी दो कदम पीछे ले तो सम्झो पुष्पा आया है अब रून पुष्पा का अब रून पुष्पा आया है